हेलो CUET चैंपियंस, आपका स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम CUET का जो physical education का जो सिलेबस है उसका एक वन शॉट देने वाले हैं, जिसमें आपका कंप्लीट रिवीजन हो जाएगा, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको समझ में आ जाएंगे, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या पढ़ना है और कहां से कैसे क्वेश्चन बनेंगे, ये सारा कुछ मैं आज बता दूंगा। और फिर आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस में काफी हेल्प मिलेगी, क्योंकि एक बार सिलेबस रिवाइज करने के बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस पे आप जाओगे तो आपकी एक्यूरेसी भी बढ़ेगी, नंबर भी अच्छे आएंगे CUET एग्जाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आपको एक बार रिवाइज करा देता हूं वन बाय वन, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा मकसद है CUET 2024 में physical education के सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स लाना। मार्क्स लाने के लिए जो भी आपका सिलेबस है फिजिकल का, उसको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा और पढ़ने के बाद ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, है ना। तो अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, आसानी से आप बहुत अच्छे स्कोर ऑब्टेन कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे जो पहला टॉपिक है वो है मैनेजमेंट ऑफ स्पोर्टिंग इवेंट। कोई भी स्पोर्टिंग इवेंट है, चाहे वो आईपीएल हो, फीफा वर्ल्ड कप हो या school inter school cricket tournament हो, तो उसे ऑर्गेनाइज करना, उसे मैनेज करना एक बहुत बड़ा टास्क होता है। बहुत ज्यादा ह्यूमन रिसोर्सेज की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो उसी को पढ़ना है कि आखिर किसी भी स्पोर्टिंग इवेंट को मैनेज करना है तो क्या-क्या करना पड़ेगा। तो आप समझ रहे हो कि सबसे पहली चीज प्लानिंग की बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है, है ना। प्लानिंग होना बहुत ज्यादा जरूरी है। और प्लानिंग होना क्यों जरूरी है? क्योंकि प्लानिंग नहीं करोगे तो आपका जो भी स्पोर्टिंग इवेंट है वो टाइम पे ना स्टार्ट हो जाएगा ना टाइम पे खत्म होगा, ठीक है। तो जो भी प्लानिंग करते हैं हम, वो इसीलिए करते हैं मैनेजमेंट में कि ताकि हमारा जो गोल है उस गोल को अचीव कर सके, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो function of sports event management, sports event management का फंक्शन क्या है? फंक्शन ये है कि प्लान करना, चीजों को ऑर्गेनाइज करना और फिर स्टाफिंग करना। स्टाफिंग का मतलब है कि पर्सन को उसका काम देना कि भैया तुम ये काम करोगे, तुम अंपायरिंग करोगे क्रिकेट में, तुम कमेंट्री करोगे, तुम पानी पिलाओगे, तो ये स्टाफिंग वाला काम समझ में आया। तो मान लो कि शहर के बहुत सारे स्कूल के आपस के बीच में एक क्रिकेट टूर्नामेंट है, तो क्रिकेट टूर्नामेंट में प्लेयर को टी शर्ट देना है, ठीक है, प्लेयर को वेन्यू बताना है, प्लेयर को क्रिकेट किट देना है, तो सब काम के लिए एक पर्सन चाहिए। तो पर्सन को काम अलॉट करना यही स्टाफिंग है। This refers to identify key staff position and ensuring that the proper talent is serving that specific job duty. ठीक है, बात समझ में आ गई। तो प्लानिंग करना बहुत जरूरी है, ऑर्गेनाइज करना जरूरी है और स्टाफिंग करना जरूरी है। ये तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है in the function of sports event management. और इसमें सबसे ज्यादा है ना प्लानिंग, ठीक है, समझ में आई बात। और फिर लास्ट में आता है डायरेक्टिंग और कंट्रोलिंग।
क्लियर? डायरेक्टिंग का मतलब क्या है? Directing personnel is a leadership quality है, includes letting staff know that what needs to be done. यानी कि मान लीजिए कोई मैनेजर है, मैनेजर अपने एम्प्लॉय को डायरेक्शन दे रहा है, तो वही वाला काम जो है वो डायरेक्टिंग है, है ना। जैसे मान लो कि बीसीसीआई है, बीसीसीआई में सेलेक्टर होते हैं, टीम सेलेक्ट करते हैं, फिर कैप्टन होता है टीम का, और कैप्टन अपना जब मैच स्टार्ट होता है तो फील्डिंग पोजीशन सेट करता है, कौन सा प्लेयर बॉलिंग करेगा, है ना, कौन पहले बैटिंग करेगा, ये सारा कुछ कैप्टन ही डिसाइड करता है, तो वही होता है डायरेक्टिंग। ठीक है। और कंट्रोलिंग, कंट्रोलिंग का मतलब है कि जो भी परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड है, है ना, उसे मेंटेन करना, उसे मॉनिटर करना और एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर करना, है ना। क्लियर? जैसे मैं क्या हूं, मैं कंट्रोल कर रहा हूं इवेंट को, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, मैं सभी स्पोर्टिंग जो एथलीट है उनकी परफॉर्मेंस को मेजर करूंगा, चीटिंग ना हो ये देखूंगा, तो ये सब चीजें कंट्रोलिंग है, तो ये फंक्शन का पार्ट है। ठीक है, तो किसी भी स्पोर्ट्स इवेंट को मैनेज करना है तो आपको प्लानिंग करनी होगी, आपको ऑर्गेनाइज करना होगा, स्टाफिंग करना होगा, डायरेक्शन देना होगा और कंट्रोल करना होगा। बात समझ में आ गई? अब इसमें कमिटी बनाना बहुत जरूरी है, यहां से क्वेश्चन सबसे ज्यादा आता है, फॉर्मेशन ऑफ कमिटी। तो किसी भी स्पोर्ट्स इवेंट को मैनेज करना है तो एक ऑर्गेनाइजिंग कमिटी की जरूरत पड़ती है, और ऑर्गेनाइजिंग कमिटी फर्दर चार कमिटी में डिवाइडेड होती है, technical committee, finance committee, marketing committee, logistic committee. जैसे इंडियन क्रिकेट टीम है ना, आपको क्या लगता है कि इंडियन क्रिकेट टीम का जो भी मैच होता है, मान लो कि ऑस्ट्रेलिया के साथ हो रहा है मैच ऑस्ट्रेलिया में, तो इंडिया की टीम ऑस्ट्रेलिया गई, तो केवल प्लेयर्स थोड़ी जाएंगे, प्लेयर्स के साथ साथ उनका किट है ना वो भी जाएगा, उनके कपड़े भी जाएंगे, उनको किस होटल में रुकना है, ये सब प्लेयर थोड़ी देखता है, ये तो बीसीसीआई देखती है। और बीसीसीआई में लोग होते हैं जो ये सारा कुछ मैनेज करते हैं। ऐसा थोड़ी है कि रोहित शर्मा को मैच खेलना है तो उसे सोचना पड़ेगा कि मैं ऑस्ट्रेलिया में जाऊं तो मैं कौन सा होटल बुक करूं। वो रोहित शर्मा की टेंशन नहीं है, वो बीसीसीआई अपना देख लेगी। तो कहीं ना कहीं बीसीसीआई में कोई कमेटी, कुछ लोग हैं ना जो क्रिकेट टीम की सारी जरूरतों को पूरा कर रहे हैं और प्लेयर को टेंशन फ्री कर दिया कि तुम बेटा बस खेलो, तुम छक्के चौके मारो। तो वही, तो कोई भी स्पोर्ट्स इवेंट जो होता है उसको मैनेज करने के लिए हम प्लानिंग करते हैं, है ना, हम ऑर्गेनाइज करते हैं, स्टाफिंग करते हैं, डायरेक्टिंग करते हैं, कंट्रोलिंग करते हैं। तो जब प्लानिंग की बात आती है तो कमिटी होती है, है ना, और कमिटी में ऑर्गेनाइजिंग कमिटी के कई पार्ट्स होते हैं और इन्हीं के फंक्शन से क्वेश्चन आ सकता है कि टेक्निकल कमेटी का काम क्या है, फाइनेंस कमेटी का काम क्या है, मार्केटिंग कमेटी का काम है, लॉजिस्टिक कमेटी का क्या काम है। ठीक है, तो आइए वन बाय वन देख लेते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, इनसे क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं। जैसे टेक्निकल कमेटी है, तो टेक्निकल कमेटी का काम क्या है? टेक्निकल कमेटी का जो काम है वो सबसे पहले cleaning and layout of the field.
फील्ड को साफ सुथरा करना, अरेंजमेंट ऑफ इक्विपमेंट। अब मान लो क्रिकेट का मैच होना है, क्रिकेट का किट, स्टंप, बैट, बॉल लाना पड़ेगा। फुटबॉल का मैच होना है तो बॉल, फुटबॉल लाना पड़ेगा। टीटी का मैच हो रहा है तो टेबल टेनिस का रैकेट और बॉल लाना पड़ेगा। तो इक्विपमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। मान लो वेट लिफ्टिंग का वेट लिफ्टिंग का कंपटीशन है, तो वेट लिफ्टिंग के लिए रॉड और जो डंबल लगे होते हैं वो इसको लिफ्ट किया जाता है, वो लाना पड़ेगा। तो इक्विपमेंट्स को अरेंज करना, साफ फील्ड को साफ करना, ठीक है। प्रिपरेशन ऑफ फिक्सचर, फिक्सचर मतलब अभी आगे पढ़ेंगे कि कौन सी टीम का मैच किसके साथ होगा, कौन सा प्लेयर का अगेंस्ट कौन सा प्लेयर होगा, ये डिसाइड करना, ठीक है। फिर स्पोर्ट्स इवेंट का रूल्स रेगुलेशन डिसाइड करना, ये सारा कुछ टेक्निकल कमेटी का काम होता है। बात समझ में आई? हाँ, तो ये टूर्नामेंट के पहले का काम है। और ड्यूरिंग द टूर्नामेंट आपको क्या करना है, तो कलेक्शन ऑफ स्कोर शीट, मतलब मान लीजिए कि 100 मीटर की रेस हो रही थी, ठीक है, 100 मीटर की रेस में सबका टाइम नोट किया गया कि किसने रेस को कितने टाइम में सेलेक्ट मतलब कंप्लीट किया। तो इसका मतलब कि स्कोर शीट को कलेक्ट करना, या मान लीजिए क्रिकेट टूर्नामेंट हो रहा है तो आपने रूल बनाया था, आप ही ने तो टेक्निकल कमेटी ही तो रूल बनाती है, तो टेक्निकल कमेटी ने रूल बनाया था कि मैच जीतने पर दो नंबर मिलेंगे, ठीक है। अब हर टीम ने मैच खेले, ठीक है, मैच खेले, कुछ जीते कुछ हारे, तो जीतने पे दो नंबर, नहीं जीते तो तो ये रूल जो बना उसके हिसाब से स्कोर बनेगा हर टीम का। तो वो स्कोर शीट को मेंटेन करना, ऑफिशियल पेपर को मेंटेन करना, ये सब टेक्निकल कमेटी का काम है। और मैच खत्म, टूर्नामेंट खत्म हो जाने के बाद again cleaning, maintenance of the field और इक्विपमेंट जो लिया गया था उसको वापस सही जगह रख देना, ये सब टेक्निकल कमेटी का काम होता है। तो अगर आप टेक्निकल कमेटी का पार्ट हैं तो आपको इनमें से कोई काम करना पड़ेगा, है ना। जैसे मान लो कि आपको भी पता है कि जैसे मान लो कि आपका स्कूल है, उसने डिसाइड किया कि हम अपने शहर, आपका जो स्कूल है उस शहर में बाकी स्कूलें भी हैं, तो बाकी स्कूल और आपके स्कूल के बीच में कंपटीशन होगा आप ही के स्कूल के प्लेग्राउंड में। तो सारा कुछ मैनेज करना आपके स्कूल की जिम्मेदारी है। तो स्कूल वाले क्या करेंगे, टीचर क्या करेंगे, बच्चों को पकड़ेंगे, बच्चों को काम देंगे। तो अगर आप टेक्निकल कमेटी में घुस जाते हो, यहां इसका पार्ट रहते हो, तो आपको ये सब काम करने पड़ेंगे, ठीक है। क्लीनिंग करना और क्या कहते हैं इक्विपमेंट्स को अरेंज करना, फील्ड की सफाई करना, रूल्स रेगुलेशन डिसाइड करना इवेंट का, प्रिपरेशन ऑफ फिक्सचर करना, पेपर, ऑफिशियल पेपर्स को कलेक्ट करना, स्कोर बनाना, ठीक है, ये सारा कुछ आपको करना पड़ेगा। फिर आगे चलते हैं, लॉजिस्टिक कमेटी का काम क्या है। लॉजिस्टिक कमेटी जैसे नाम से लग रहा है, लॉजिस्टिक मतलब चीजें सप्लाई करना, एक जगह से दूसरे जगह ले जाना, ठीक है। अब मान लो कि कोई टूर्नामेंट होने वाला है, वहां रेफरी आ रहा है या कोई अंपायर है, अंपायर को बैठने के लिए या कोई चीफ गेस्ट आ रहा है तो वहां उसको बैठने के लिए टेबल चेयर की जरूरत पड़ेगी, है ना। तो फिर उसको अरेंज कौन करेगा? Logistic committee. तो arrangement of and purchase of stationery, chair, table, souvenirs, light and sound equipment, bouquet, sending invitation to stakeholder and including other schools and institution and VIP guest. समझ में आई बात? यानी कि जैसे मान लो कि भाई इवेंट होने वाला है, अब उसमें कोई जो एथलीट है वो जीतेगा तो उसे मेडल देना होगा, तो मेडल खरीदने कौन जाएगा? अगर एथलीट जीता, वो फर्स्ट पोजीशन पे आया, तो आप मेडल दे रहे हैं तो मेडल खरीदे खरीदना पड़ेगा ना। तो स्टेशनरी की दुकान पे जाकर आपको पेन पेपर भी लेना पड़ेगा, मेडल भी खरीदना पड़ेगा, और जो लोग आए थे उनको सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा, ठीक है, रिफ्रेशमेंट भी अरेंज करना होगा, ठीक है, arrangement of boarding and lodging, selection of volunteers, preparation of first aid kit and arrangement of medical facilities, ये सारा काम लॉजिस्टिक कमेटी का मेंबर करता है, ठीक है। तो अगर आप लॉजिस्टिक कमेटी के पार्ट हो तो आप मेडल खरीदने भी जाओगे, आप स्टेशनरी से पेन पेपर भी खरीदने जाओगे, ठीक है, आप सबको इनविटेशन भी देने जाओगे, आप सर्टिफिकेट भी खरीदोगे, आप first aid first aid kit को भी अरेंज करोगे, जो बाहर से आए हैं उनके रुकने के लिए बोर्डिंग का अरेंजमेंट भी आपका होगा, और लोगों को बीच बीच में रिफ्रेशमेंट, कुछ ड्रिंक्स देने के लिए, कुछ खाने का देने के लिए भी आपको ही हेल्प करना पड़ेगा, ठीक है। और जो चीफ गेस्ट आएंगे उन्हें आप बुके देंगे, तो बुके अरेंज करना, ठीक है, लाइट या साउंड इक्विपमेंट अरेंज करना, क्योंकि कमेंट्री होती है तो माइक की जरूरत पड़ेगी, तो साउंड इक्विपमेंट आप ही को अरेंज करना होगा, ठीक है। तो आप जाएंगे, बात करेंगे, खरीदेंगे और जो भी खर्चा आएगा उसका बिल स्कूल वालों को देंगे, ठीक है। चलिए अब आता है फाइनेंस कमेटी। फाइनेंस कमेटी का काम क्या है? फाइनेंस कमेटी का काम है सबसे पहले इवेंट का बजट बनाना, है ना, बजट बनाना। बजट के बाद अगर इवेंट में कुछ स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्स को खरीदने की जरूरत है तो उसे परचेज करना, purchase of sports equipment, stationery, medal, certificate. तो सर आप सर आपने ये तो बताया था कि ये लॉजिस्टिक कमेटी का काम है। अरे बेटा देखो, फाइनेंस कमेटी क्या करेगी? फाइनेंस कमेटी अप्रूव करेगी कि पंद्रह मेडल खरीदने हैं और उसका पैसा देगी। अब वो लॉजिस्टिक कमेटी का बंदा होगा, वो उस पैसे को लेकर जाएगा, दुकान से मेडल खरीदेगा और लाकर देगा। तो अप्रूव करने का काम फाइनेंस कमेटी का और दुकान से उसे लाने का काम, अरेंज करने का काम ये लॉजिस्टिक कमेटी का।
बात समझ में आ गई? क्लियर? तो बजट बनाना और स्पोर्ट्स इक्विपमेंट को परचेस करने का अप्रूवल देना और एमओयूज विथ स्पॉन्सर। बहुत सारे स्पॉन्सर होते हैं, तो आपके टूर्नामेंट में कई लोगों ने स्पॉन्सर किया है, कोई कंपनी है जिसने स्पॉन्सर कर दिया, तो उसके साथ एमओयू साइन करना कि सर जब जब टूर्नामेंट होगा तब तक आप स्पॉन्सर करना, ठीक है। तो ये फाइनलाइज कौन करेगा? ये फाइनेंस कमेटी ही फाइनेंस को फाइनलाइज करेगी, ठीक है। और फिर outflow and inflow of finances को देखना, ठीक है। पेमेंट एंड रेम्यूनरेशन, मतलब रेम्यूनरेशन मतलब कि मान लो कोई एथलीट आ रहा है तो आप कह रहे हो कि दिन का हम दो सौ रुपए देंगे, है ना, तो ये रेम्यूनरेशन का पार्ट हो गया। तो ये कौन चेक करेगा? फाइनेंस कमेटी को, कि किस एथलीट को मिला किसको नहीं मिला, और इसका पूरा एक आउटफ्लो बनाना, क्योंकि खर्चे तो डेली होंगे, तो डेली कहां कहां कितना पैसा खर्चा हुआ, यानी पैसों को मैनेजमेंट देखने का काम फाइनेंस कमेटी का है, ठीक है। फिर settlement of bills, account and preparation of final report, क्योंकि बिल क्यों सेटलमेंट करना पड़ रहा है? क्योंकि आप परचेज करोगे ना इक्विपमेंट, तो इक्विपमेंट परचेज करोगे तो बिल लोगे और बिल का पेमेंट करोगे, पेमेंट करके बिल लोगे ना, तो फिर बिल का सेटलमेंट हुआ कि नहीं? सेटलमेंट का मतलब कि जब हम मान लेते हैं कि आधा पैसा देके अपने इक्विपमेंट खरीद लिया कि सर जब टूर्नामेंट हो जाएगा बाकी पैसे हम आपको दे देंगे, बात समझ में आई? तो जब आप बाकी पैसे देंगे तो वो आपको बिल देगा, है ना। तो ये सारी चीजें फाइनेंस कमेटी का काम होता है। और नेक्स्ट आता है मार्केटिंग कमेटी। नाम से लग रहा है मार्केटिंग मतलब आपके टूर्नामेंट को स्प्रेड करना, उसका प्रचार करना। सुनो सुनो सुनो, यहां मैच टूर्नामेंट होने वाला है, तो ये मार्केटिंग वाला काम, यानी ये कौन करेगा, इसका काम क्या होगा। तो अगर आप मार्केटिंग कमेटी का हिस्सा हैं तो आपको ना जगह जगह पे मीटिंग अरेंज करनी पड़ेगी कि भैया अपने गली मोहल्ले में बताओ कि स्कूल में टूर्नामेंट हो रहा है या यहाँ टूर्नामेंट हो रहा है, ठीक है। स्पॉन्सर से बात करना पड़ेगा, क्लियर, स्पॉन्सर से बात करना होगा। और फिर क्या कहते हैं आपको प्रेस रिलीज, क्योंकि मीडिया से बात करना होगा, पेपर में, अखबार में, मैगजीन में ये चीजें निकलवानी पड़ेंगी, एडवर्टाइजमेंट देना पड़ेगा। तो वो कौन देगा एडवर्टाइजमेंट? मार्केटिंग कमेटी का जो मेंबर होगा वो करेगा, ठीक है। फिर आपका आता है one of the event is over, the committee issues a press release and many arrange for retelecast of the event. तो फिर इवेंट को कंप्लीट हो जाने के बाद उसका प्रेस रिलीज करना कि यहाँ टूर्नामेंट हुआ था, फिर उसका अगर रीटेलीकास्ट टीवी पे कराना है तो उसका रीटेलीकास्ट कराना on the basis of demand, ठीक है। ये और manages methods of communication, fulfills the requirement of sponsors as per MOUs, arrangement of telecast event, TV पर दिखाना है, यूट्यूब पे दिखाना है तो उसको अरेंज करना, ये सब मार्केटिंग कमेटी का काम है, है ना। क्लियर। बड़े बड़े होर्डिंग्स लगवाना कि टूर्नामेंट होने वाला है, ये सब मार्केटिंग कमेटी का काम है। बात समझ में आ गई? तो चारों कमेटी का हमने काम पढ़ लिया, तो आई थिंक अब आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक है, अब आते हैं टाइप्स ऑफ टूर्नामेंट पे। तो टाइप्स ऑफ टूर्नामेंट में आपको ध्यान रखना है कि बेसिकली तीन टाइप के ही टूर्नामेंट होते हैं। फीफा वर्ल्ड कप हो, आईपीएल हो, ठीक है, जितने भी टूर्नामेंट हो रहे हैं बेसिकली तीन टाइप के टूर्नामेंट होते हैं। नॉकआउट, लीग जिसे राउंड रॉबिन भी कहते हैं, और फिर इन दोनों का कॉम्बिनेशन। तो कॉम्बिनेशन मतलब कोई तीसरा नहीं है, वो इन्हीं दोनों को मिलाकर बना है कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट। ठीक है, नॉकआउट का मतलब, नॉकआउट का मतलब सिंपल है, हारे तो नेक्स्ट स्टेज पे गए और सॉरी जीते तो नेक्स्ट स्टेज पे, हारे तो टूर्नामेंट से बाहर। जैसे दो टीमों के बीच मैच हुआ, जो टीम हारी बाहर हो गई, जो टीम जीती वो अगले स्टेज में गई, फिर दूसरे टीम के साथ नॉकआउट। तो हारते जाओ बाहर होते जाओ, जीतते जाओ तो अगले स्टेज में आगे जाते जाओ। बात समझ में आ गई? जैसे आपने देखा होगा सेमीफाइनल, सेमीफाइनल जो हार जाता है वो बाहर, और जो जीत जाता है वो फाइनल में पहुंच जाता है। तो ये एक तरीके का नॉकआउट ही हुआ। लेकिन लीग में ऐसा नहीं होता है। लीग में क्या होता है, हर टीम पहले कुछ मैच खेल लेती है, उसमें से कुछ जीतती है कुछ हारती है। शुरू में नॉकआउट वो बाहर नहीं होगी, है ना, सारी टीमें बराबर नंबर ऑफ मैच खेलेगी, सबको मैच खेल जीतने या हारने पर कुछ पॉइंट्स मिलेंगे, जीते तो पॉइंट्स, हारे तो या तो पॉइंट्स नहीं मिलता है या तो माइनस में मिलेगा, जो भी है, है ना। और फिर जब टोटल मैचेस सारी टीमों के हो जाएंगे तो फिर एक स्कोर बनेगा, उस बेसिस पर जो टीमें होंगी फिर वो आगे जाएंगी और बाकी नहीं जाएंगी, वो होता है लीग। और फिर इन दोनों का मिक्सचर जिसे कहते हैं कॉम्बिनेशन, और लीग को ही राउंड रॉबिन कहते हैं, ये भूलना मत। ठीक है, अब जैसे मैं आपसे कहूं कि तीन टीमें थी, ए और बी का मैच हुआ, ठीक है, कौन जीता? बी जीत गई, ए हार गई, तो ए बाहर हो गई, अब बी और सी का मैच हो रहा है, ठीक है, तो ये कौन सा हुआ? ये आपका नॉकआउट हुआ। लेकिन ऐसा ना हो तो फिर कैसा हो, तो फिर मान लेते हैं कि ए बी सी तीनों तीन टीमें हैं, तीनों ने दो दो मैच खेला और दो दो मैच खेलने के बेसिस पे ए टीम का पांच नंबर है, बी टीम का तीन नंबर है, इसका जीरो नंबर है। ठीक है, ये नंबर ऑफ मैचेस हो गए, ये पॉइंट हो गए। तो पॉइंट के बेसिस पर दो दो टॉप टीमें जो हैं वो ए और बी हुई पॉइंट्स के बेसिस पर, तब इन दोनों के बीच में मैच होगा, तब जाकर सी बाहर निकलेगी। ये है लीग मैच। तो लीग में आप जीतो या हारो, शुरू में आपकी टीम बाहर नहीं होती। जैसे आईपीएल में, आईपीएल की शुरुआत होती है, आईपीएल एक तरीके का कॉम्बिनेशन है, मैं बताऊंगा कैसे। तो आईपीएल को जरा ध्यान से समझो। आईपीएल की जब स्टार्टिंग होती है तो पहले हर टीम हर दूसरे टीम के साथ पूरा मैच खेलती है, तो हर टीम बराबर नंबर ऑफ मैच खेलेगी। अगर सीएसके 10 मैच खेल रही है तो जो पहला स्टेज होता है आईपीएल का, मान लेते हैं 10 मैच खेल रही है, 12 या 14 मैच खेल रही है, तो बाकी दूसरे टीमें भी उतने ही नंबर ऑफ मैचेस खेलेंगी। उसमें से कुछ जीतेंगी, कुछ हारेंगी, उसके बेसिस पे उनको क्या मिलेंगे, पॉइंट्स मिलेंगे। और जब सारे टीमें इक्वल नंबर ऑफ मैचेस खेल लेंगी, इसके बाद सारी टीमों का क्या होता है, एक पॉइंट्स टेबल होता है। उस बेसिस पर जो शुरुआत की टॉप की 4 टीमें हैं वो फिर सेमीफाइनल खेलेंगी। अब सेमीफाइनल से शुरू हो जाएगा नॉकआउट, जो जीतेगा वो फाइनल में जाएगा। तो 4 में से 2 टीमें बाहर हो जाएंगी, 2 टीमें फाइनल में जाएंगी। और फिर फाइनल में अगेन जो जीतेगा वो आईपीएल विनर, जो हार गया वो बाहर। तो यानी कि आईपीएल में शुरुआत में तो लीग चल रहा है और सेमीफाइनल से क्या शुरू हो गया, नॉकआउट। तो यानी दोनों चल रहा है। तो इसीलिए आईपीएल एक तरीके का कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट है। बात समझ में आ गई? तो टूर्नामेंट कैसा कराना है ये आपके ऊपर है, ठीक है। अब इनको देख लेते हैं क्योंकि इन पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनते हैं। अब ये तीन वर्ड समझना बहुत जरूरी है, फिक्सचर, बाइज और सीडिंग। फिक्सचर का मतलब यह है, सिंपल सा मतलब, कि कौन सी टीम का मैच किसके साथ होगा, इसको बनाना, इसको एक, इसकी प्लानिंग करना, ये फिक्सचर है। जैसे आपको 5 टीमों का मैंने नाम दे दिया A B C D E, तो आपने कहा कि पहले दिन ए का मैच होगा सी के साथ, दूसरे दिन बी का मैच होगा डी के साथ, ठीक है, तीसरे दिन पहले मैच जो जीतेगा उसका मैच है ना, डे 1 का जो विनर होगा W one W two, winner 1 यानी पहले दिन का जो विनर होगा उसका मैच मान लेते हैं आपका फिर से किसके साथ हुआ, ई के साथ, ठीक है। फिर इस तरीके से आपने प्लानिंग कर ली, यही है फिक्सचर कि किस टीम का मैच किस के साथ होगा, कब होगा, किस दिन होगा, ये डिसाइड करना ही फिक्सचर कहलाता है। बात समझ में आ गई? मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, किस टीम का मैच किस टीम के साथ होगा, कब होगा, कहां होगा, ठीक है, ये सारी चीजें डिसाइड करना ही आपका फिक्सचर कहलाता है। बात समझ में आ गई? Fixture is a process of arrangement of team in a systematic order in various group for competitive fights for physical activity. किसी भी टूर्नामेंट के लिए या किसी भी फिजिकल एक्टिविटी के लिए क्या किसी भी स्पोर्ट्स के लिए टीमों को या एथलीट्स को अरेंज करना एक सिस्टमिक ऑर्डर में और ये डिसाइड करना कि किसका किसके साथ मैच होगा, कब होगा, कहां होगा, यही है फिक्सचर। बात समझ में आ गई? अब आता है कि अब 22 अब इसमें बाईस आता है। बाईस क्या होता है, देखो मान लो आपके पास तीन टीमें हैं या मान लो पांच टीमें हैं, A B C D E, ठीक है। अब आपने ए का मैच करा दिया बी के साथ पहले स्टेज में, ए का बी के साथ और सी का मैच डी के साथ, लेकिन ई के लिए कोई ओपोनेंट है नहीं है, क्योंकि नंबर ऑफ टीम क्या थी, ऑड नंबर थी, ठीक है। तो ई का मैच किसके साथ होगा? तो आपने कहा यार पहले स्टेज में, फर्स्ट स्टेज में तो प्रॉब्लम आ रही है, तो ऐसा करते हैं ई को बिना मैच खिलाए सेकंड स्टेज में एंट्री करा देते हैं। बाकी ए बी का आपस में मैच होगा, सी और डी का आपस में मैच होगा, ई मैच नहीं खेलेगी, ई सीधे सेकंड स्टेज में खेलेगी। अब मान लेते हैं सेकंड स्टेज में यहां से कौन जीता, यहां से ए जीता, यहां से डी जीता, ठीक है, क्लियर। तो यहां से पहुंची कौन, ए, यहां पहुंची डी, यहां ई पहुंची, ठीक है। अब आपने क्या करा दिया, ए का ई के ई के साथ मैच करा दिया, जो जीता वो डी के साथ मैच करा दिया। तो कहने का मतलब यह है कि बिना मैच खिलाए, बिना मैच खिलाए किसी टीम को अगले स्टेज में डायरेक्ट एंट्री दे देना, यही होता है बाई। और ऐसा कब होता है? ऐसा अक्सर तब होता है जब नंबर ऑफ टीम्स क्या होती हैं, ऑड होती हैं। इवन के केस में भी हो सकता है अगर टूर्नामेंट नॉकआउट है, अभी आगे पता चल जाएगा। तो ये आपको कैलकुलेट करना होता है, कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला होता है, वो अभी हम पढ़ेंगे। तो 22 का मतलब किसी किसी टीम को अगले स्टेज में डायरेक्ट एंट्री देना बिना मैच खेला है, यही है आपका 22, बाई दे देना। बात समझ में आ गई? तो bye means a team is not required to participate participate in the primary round due to allotment of draws. It should be given to any particular participating team through random lottery system. तो अब सर ई को ही क्यों मिला? अब आप कहोगे ना सर ई को बाई क्यों मिला, ए को क्यों नहीं मिला? तो बेटा इसका एक रूल होता है, लॉटरी सिस्टम से भी निकाल सकते हैं और बाई किसको देंगे इसका एक रूल होता है, उस रूल के हिसाब से ही बाई दिया जाता है। ऐसा नहीं कि किसी भी मन, किसी भी टीम पे मन आया तो दे दिया, लो तुम्हारी टीम मुझे बहुत अच्छी लगी ये लो बाई ले जाओ, नहीं तो फिर ये तो इनजस्टिस हुआ ना, ये तो जस्टिस हुआ नहीं। तो न्याय हो सही ढंग से, इसीलिए बाई देने का भी एक तरीका होता है, या तो लॉटरी सिस्टम से दे दो, या उसका एक मैं अभी आपको फॉर्मूला बताऊं, फॉर्मूला क्या है उसका एक रूल है वो बताऊंगा तो आप समझ जाओगे। तो फिक्सचर और बाई समझ में आ गया। अब आता है सीडिंग। सीडिंग का मतलब क्या है, बहुत बार ये सब टर्म्स पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जाम में, आपको डेफिनेशन लिख देगा और चार ऑप्शन दे देगा, पूछेगा बताओ क्या है। तो फिक्सचर का मतलब टीमों का अरेंजमेंट करना कि किस टीम का मैच किसके साथ होगा। बाईस का मतलब कि बिना मैच खिलाए टीम को अगले स्टेज में डायरेक्ट एंट्री दे देना। अब आता है सीडिंग। सीडिंग का मतलब क्या है? सीडिंग का मतलब यह है कि अगर मान लो आईपीएल में अच्छी टीमों की बात करें जो बहुत बार आईपीएल टूर्नामेंट जीत चुकी है, तो आपका नाम आएगा मुंबई इंडियंस का, सीएसके का, ठीक है, और आरसीबी एक बार भी आईपीएल नहीं जीती, आगे भले ही फ्यूचर में जीत जाए, अभी तक तो नहीं जीती। तो हम ये मान सकते हैं कि सीएसके और मुंबई इंडियंस बहुत स्ट्रांग टीम है। अब मान लो क्या हुआ कि शुरुआत में ही, आईपीएल के शुरुआत में ही हमने सीएसके और मुंबई इंडियंस का नॉकआउट मैच करा दिया और पहला मैच ही हुआ, पता चला सीएसके जीत गई, मुंबई इंडियंस हार गई, मुंबई इंडियंस बाहर। फिर अगले स्टेज में सीएसके बाहर। तो अगर अच्छी टीमें, स्ट्रांग टीमें जिनकी पॉपुलैरिटी ज्यादा है, जिनके फॉलोअर्स ज्यादा है, अगर वो स्टार्टिंग में ही टूर्नामेंट से बाहर हो जाएंगे तो फिर आईपीएल देखने वाले लोग कम हो जाएंगे। तो आईपीएल पे इतना खर्चा हुआ है तो काम कैसे चलेगा? आईपीएल का जो चमक दमक है, आईपीएल की जो रौनक है वो कम हो जाएगी। तो ऐसा ना हो, स्ट्रांग टीमें टूर्नामेंट के एंड तक जाएं ताकि रोमांच बना रहे। इस प्रोसेस को देखने का काम ही सीडिंग कहलाता है कि स्ट्रांग टीमें एक दूसरे से टूर्नामेंट के स्टार्टिंग में ना भिड़ें, क्योंकि एक दूसरे से भिड़ेंगी, एक दूसरे को हराएंगी और बाहर हो जाएंगी और पता चला कमजोर टीमें दूर से मजा ले रही थी, हा हा हा, हमें तो खेलना ही नहीं पड़ा, हम बिना इनसे खेले इनको बाहर हो गए और अब हम टूर्नामेंट में सारी वीक टीमें आपस में लड़ेंगी, उसी में से कोई जीतेगा। तो ऐसे में मजा नहीं आएगा। स्ट्रांग टीमें एंड तक जानी चाहिए, है ना। जैसे आपको मान लो फाइनल इंडिया ऑस्ट्रेलिया का है तो फिर मजा तो आएगा ना, है कि नहीं। अब फाइनल इंडिया बांग्लादेश का है या बांग्लादेश और जिम्बाब्वे का फाइनल है तो आप कौन देखेगा भाई? बहुत कम लोग देखेंगे। वही चीज मैं कह रहा हूं, समझ में आई मेरे कहने का मतलब क्या है? तो सीडिंग का मतलब कि ये प्रोसेस जिसमें गुड टीम, गुड टीम का मतलब स्ट्रांग टीम जिसकी रैंकिंग अच्छा है, जिसने पहले अच्छा परफॉर्म किया है, वो स्ट्रांग टीम के साथ early stage of the tournament में ना मिले और उसके चांस ऑफ एलिमिनेशन, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। सीडिंग क्यों की जाती है? To reduce the chance of elimination of strong या good team at early stage. किसी भी टूर्नामेंट के अर्ली स्टेज में शुरुआत में ही स्ट्रांग या गुड टीम टूर्नामेंट से एलिमिनेट यानी बाहर ना हो जाए, टूर्नामेंट में एंड तक खेले, इस चीज को चेक करने का काम ही क्या कहलाता है? सीडिंग कहलाता है। ठीक है, चलो अब बात करते हैं कि अगर कोई नॉकआउट टूर्नामेंट है तो नॉकआउट टूर्नामेंट का आपको फिक्सचर बनाना है तो कैसे करेंगे। ठीक है, तो यहां आपको देखना है सबसे पहले कि हमारी नंबर ऑफ टीम्स कितनी है। तो याद रखो हमेशा एन का मतलब ये होगा नंबर ऑफ टीम्स, ये ध्यान रखना क्योंकि इसी पे सारे फॉर्मूले चलेंगे।
एन का मतलब नंबर ऑफ टीम्स, ठीक है, इस पे क्वेश्चन आता है। अब जो आपकी नंबर ऑफ टीम्स हैं वो नंबर ऑफ टीम्स क्या हो सकती हैं, इवन भी हो सकती हैं और ऑड भी हो सकती हैं। और इवन है तो वो टू की पावर एन में हो सकती हैं या टू की पावर एन में नहीं हो सकती हैं, दोनों चांस है ना। जैसे कि मैं कहूं नंबर ऑफ टीम टू है तो टू इवन भी है और टू की पावर वन हुआ, ठीक है। फिर फोर टू की पावर एन है, लेकिन सिक्स सिक्स टू की पावर में नहीं आता है, तो फिर वो ये हुआ, ये वाला केस हुआ कि इवन तो है लेकिन टू की पावर में नहीं है। या नंबर ऑफ टीम सेवन है तो सेवन हुआ तो फिर ऑड हो गया। तो ये तीन पॉसिबिलिटी है कि नंबर ऑफ टीम कितनी हो सकती है। नॉकआउट फिक्चर की बात कर रहा हूं, नॉकआउट टूर्नामेंट में। तो नॉकआउट टूर्नामेंट में सबसे पहले आपको ये देखना होगा फिक्चर बनाते समय कि कितनी टीमें हैं, ऑड है कि इवन है, इवन में भी टू के मल्टीपल में है कि टू के मल्टीपल में नहीं है। जैसे सिक्स टू का मल्टीपल नहीं है लेकिन इवन है, लेकिन एट टू का मल्टीपल भी है और इवन भी है, तो ये देखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर टू के, अब यहां से आपको नंबर ऑफ टीम्स पता चल गया, यानी एन की वैल्यू पता चल गई। अब आपको अगर पूछा जाए कि find the number of matches in the knockout tournament, तो नंबर ऑफ मैच कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है n minus one, number of teams minus one, चाहे ऑड हो चाहे इवन हो, नंबर ऑफ टीम्स चाहे ऑड हो या इवन हो, नॉकआउट टूर्नामेंट में जो मैच का नंबर ऑफ मैचेस कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है वो एन माइनस वन है। अब इस पे क्वेश्चन आ जाएगा। क्वेश्चन कैसे आएगा कि किसी नॉकआउट टूर्नामेंट में 18 टीमें हैं तो 18 टीमों के बीच कितने मैच होंगे? तो फॉर्मूला क्या बना आपका, नंबर ऑफ टीम्स कितनी है 18, तो नंबर ऑफ मैचेस कितने होंगे, नंबर ऑफ टीम्स यानी एन माइनस वन यानी 17, तो नंबर ऑफ मैचेस कितने हुए 17, तो 17 मैच हो गए 18 टीमों के बीच। बात समझ में आई? ऐसे क्वेश्चन आता है। तो ये फॉर्मूला पता चल गया नंबर ऑफ मैचेस का, ठीक है। अब आगे चले, जब नंबर ऑफ मैचेस पता चल गए, अब इसके बाद नॉकआउट टूर्नामेंट में टीमों को डिवाइड किया जाता है दो ग्रुप में। वो दो ग्रुप क्या कहलाता है, upper half, upper half, lower half, ठीक है। अब दो ग्रुप में कैसे डिवाइड करें, दो कैटेगरी में डिवाइड करना, अपर हाफ लोअर हाफ, ठीक है। तो कैसे डिवाइड करें, तो ध्यान रखो, if the total number of participating teams are even in number, तो अगर नंबर ऑफ टीम्स इवन है, चाहे टू के पावर में हो, टू के मल्टीपल में या ना हो, लेकिन अगर number of teams, number of teams यानी एन की वैल्यू अगर इवन है तो अपर हाफ और लोअर हाफ में कितने कितने टीमें होंगी, आधी आधी, आधी आधी मतलब ऊपर भी एन बाई टू नीचे भी एन बाई टू। लेकिन ये फॉर्मूला तभी लगेगा जब नंबर ऑफ टीम्स इवन है। बात समझ में आ गई। लेकिन अगर नंबर ऑफ टीम्स ऑड हैं, if the participating number of teams are odd, तब ये तो इवन के केस में हो गया, तब अपर हाफ में कितने होंगे, लोअर हाफ में कितनी टीमें होंगी, तो अपर हाफ में तब आपका फॉर्मूला होगा n plus one by two, number of teams plus one by two, और लोअर हाफ में कितनी टीमें होंगी, number of teams minus one by two. जैसे सर समझ में नहीं आया, मैं समझाता हूं। अगर मान लो कि बारह टीमें हैं तो n की वैल्यू कितनी हो गई, n का मतलब मैंने क्या बोला था, ध्यान रखना n आपका बहुत जरूरी है, बार बार फॉर्मूले में ये आ रहा है, n का मतलब नंबर ऑफ टीम्स। तो अगर नंबर ऑफ टीम्स ऑड हो या इवन हो, इवन में भी दो केसेस हैं, टू की पावर टू के मल्टीपल में या टू के मल्टीपल में नहीं है, ठीक है। तो n की कोई भी वैल्यू हो, नंबर ऑफ मैचेस निकालने का फॉर्मूला तो एक ही है, नंबर ऑफ मैचेस चाहे नंबर ऑफ टीम्स ऑड हो या इवन हो, नंबर ऑफ मैच निकालने का फॉर्मूला है n minus one, ठीक है। तो मैंने यहां रैंडमली आपको एक क्वेश्चन नंबर दिया, नंबर ऑफ टीम्स कितनी है नॉकआउट टूर्नामेंट में, नंबर ऑफ टीम्स बारह है, तो नंबर ऑफ मैचेस कितने हुए n minus one यानी ग्यारह, है ना। तो number of matches, number of matches कितने हुए n minus one, बारह माइनस वन यानी ग्यारह, ठीक है। अब ये देखो कि आगे मुझे क्या करना है, अपर और लोअर हाफ में टीम डिवाइड करना है, तो मैं ये देखूंगा कि नंबर ऑफ टीम्स इवन है कि ऑड, तो बारह क्या है इवन, ठीक है, तो इवन है तो फिर अपर हाफ में कितने हो जाएगा n by two, lower half में एन बाई टू, यानी आधा आधा। तो ये n की वैल्यू है, ये तो n की वैल्यू है, तो n n by two यानी बारह बटे दो कितना आया सिक्स, तो अपर हाफ में छह टीम है, लोअर हाफ में छह टीम है ना। लेकिन लेकिन अगर यही क्वेश्चन में n का वैल्यू जो होता वो बारह ना मैं कोई ऑड ले लूं, जैसे मान लो मैंने तेरह ले लिया, अब बताओ अब नंबर ऑफ मैचेस क्या होगा, तो नंबर ऑफ मैच का तो वही फॉर्मूला है n minus one, तो यहां भी वही फॉर्मूला लगाएंगे, नंबर ऑफ मैचेस कितने होंगे, number of matches equal to n minus one यानी थर्टीन माइनस वन यानी कि बारह। अब तेरह टीम को अपर और लोअर हाफ में डिवाइड करना है, तो मैं ये देखूंगा कि ये इवन है कि ऑड। इवन होता तो n by two n by two divide कर देता, लेकिन अब ऑड है तो ऑड में ये फॉर्मूला चलेगा, अपर हाफ में n plus one by two, lower half में n minus one by two.
तो n प्लस वन, तेरह प्लस वन चौदह, चौदह बटे दो सात, यानी सात टीमें हो जाएंगी ऊपर। तो बची कितनी टीमें? छह, छह हो जाएंगी नीचे, और छह मतलब n minus one by two के बराबर, तेरह में से माइनस वन करो बारह, बारह बटे दो छह, हो गया आंसर। तो अपर और लोअर हाफ में कितने टीमें होंगी? सात और छह, है ना। तो ये वाला फॉर्मूला तब लगाना है जब नंबर ऑफ टीम इवन हो, चाहे वो टू के मल्टीपल में हो या टू के मल्टीपल में ना हो। अगर इवन है नंबर ऑफ टीम्स तो अपर और लोअर हाफ में नंबर ऑफ टीमें आधी आधी, आधी आधी मतलब n by two n by two. लेकिन अगर नंबर ऑफ टीम्स ऑड में है तो फिर आपके अपर हाफ में कितनी टीमें होंगी? N plus one by two, lower half में कितनी टीमें होंगी? N minus one by two. ठीक है, क्लियर। अच्छा अब आप ही बताओ कि अगर नंबर ऑफ टीम्स कितनी है, नंबर ऑफ टीम्स सत्रह है, तो अपर हाफ में कितनी होंगी, लोअर हाफ में कितनी टीमें होंगी? तो अपर हाफ में, अच्छा नंबर नंबर ऑफ टीम्स कितनी है? ऑड, तो ऑड में क्या फॉर्मूला लगता है? N plus one by two, तो सत्रह प्लस एक अट्ठारह, अट्ठारह यानी नौ, नौ टीमें ऊपर, और n minus one by two करोगे तो आठ टीमें नीचे। और नंबर ऑफ मैचेस कितने आएंगे? अगर मैच देखोगे तो फॉर्मूला वही है n minus one, तो सत्रह माइनस वन यानी सोलह। ये फॉर्मूला तो ऑड हो या इवन सेम रहेगा, लेकिन अपर और लोअर हाफ में डिवाइड करने का जो फॉर्मूला है वो इवन और ऑड में अलग अलग रहेगा। ठीक है, अब ये डिसाइड करने के बाद अब आता है बाईस कितने दिए जाएंगे। After determining upper and lower half team byes given, याद करो बाईस का मतलब बताया था कि बिना खेले किसी टीम को अगले स्टेज में आगे भेज देना, ये होता है बाई। क्यों भेज दिया जाता है? क्योंकि उसका कोई ओपोनेंट नहीं है, उसका मैच किसके साथ खेला है, ठीक है। और ये किसी को भी नहीं, ये तो एक सिस्टम, एक रूल के अकॉर्डिंग दिया जाता है किस टीम को बाई मिलेगा, इसका एक रूल है, वो बता दूंगा। लेकिन बाई कितने टीमों, कितने बाई दिए जाएंगे, एक बाई, दो बाई, चार बाई, कितने बाईस दिए जाएंगे, ये कैसे डिसाइड करेंगे? तो अब आपको ध्यान देना है कि अगर अगर नंबर ऑफ टीम्स, अगर नंबर ऑफ टीम्स टू के मल्टीपल में है, इवन है और इवन में भी टू के मल्टीपल्स में है, in multiples of two, in multiple of two, तो नो बाइज, कोई बाई देने की जरूरत नहीं है। टू के मल्टीपल के मतलब टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, तो टू की पावर वन मतलब टू, फोर, एट, सिक्सटीन, थर्टी टू। तो अगर टू की पावर में चल रहा है, मल्टीपल में चल रहा है, ठीक है, इवन होना भी जरूरी है, इवन तो होगा, अगर टू का मल्टीपल है तो इवन ही होगा, लेकिन इवन तो सिक्स भी है, लेकिन सिक्स आपका टू का मल्टीपल नहीं है। तो ये देख लो नंबर ऑफ बाइज देने के लिए कि नंबर ऑफ टीम्स जो हैं एन, वो टू के मल्टीपल में है, तो अगर टू के मल्टीपल में है तो बाइज देने की जरूरत नहीं है, नो बाइज, ठीक है। लेकिन अब क्या बचा, अब इसके अलावा फिर दो केस बचा कि इवन तो है, इवन तो है लेकिन टू के नॉट मल्टीपल ऑफ टू, लेकिन टू का मल्टीपल नहीं है, और नंबर ऑफ टीम क्या है, ऑड। तो ये तीन पॉसिबिलिटी है, मैंने स्टार्टिंग में बताया था। तो अगर, अगर आपकी नंबर ऑफ टीम्स इवन है लेकिन टू के मल्टीपल में नहीं है तो हम क्या करेंगे, तो कैसे निकालेंगे, तो आपको जैसे यहां दिया है कि आपकी नंबर ऑफ टीम्स क्या है, बारह, ठीक है, बारह। अब बारह से बड़ा नंबर, बारह से अगला बड़ा नंबर जो टू के मल्टीपल में आता हो, तो टू के मल्टीपल में टू, फोर, एट, सिक्सटीन, थर्टी टू, ठीक है। तो बारह से बड़ा नंबर जो कि टू के मल्टीपल में आता हो सबसे पहला होना चाहिए। तो बारह आठ और सोलह के बीच में आएगा कहीं, तो बारह से बड़ा नंबर जो टू के मल्टीपल है वो कितना है, सिक्सटीन। तो उस सिक्सटीन में से बारह माइनस कर दो, यानी नंबर ऑफ टीम्स माइनस कर दो, आपको मिलेगा चार। यही आपका नंबर ऑफ क्या है, बाईस है। और ये फॉर्मूला लगाना है जब, जब नंबर ऑफ टीम्स क्या है, इवन है लेकिन टू के मल्टीपल में नहीं है, क्योंकि टू के मल्टीपल में होगा तो बाईस मतलब जीरो, तब तो नो बाई, किसी भी टीम को बाई देने की जरूरत नहीं है। क्योंकि अगर मान लो बत्तीस टीमें हैं तो बत्तीस माइनस बत्तीस करोगे तो जीरो ही आएगा ना, है ना, बात समझ में आई। लेकिन अगर आपकी नंबर ऑफ टीम्स ऑड है तो क्या करेंगे, नंबर ऑफ टीम्स ऑड है तो, तो भी वही करना है, तो भी वही करना है, ठीक है। यानी अगर टू के मल्टीपल में नहीं है तो चाहे इवन हो या ऑड, आपको नंबर ऑफ बाइस निकालने का फॉर्मूला यही है, नंबर ऑफ बाइस निकालने का फॉर्मूला यही है कि टू के पावर में जो वैल्यू है, अगली पहली बड़ी वैल्यू, बड़ी वैल्यू, उससे नंबर ऑफ टीम्स को माइनस कर दो। जैसे total number of teams is nineteen, तो नाइनटीन से बड़ा पहला नंबर जो टू का मल्टीपल हो, तो टू का मल्टीपल दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस, तो उन्नीस कहीं इन दोनों के बीच में आ रहा है, तो उन्नीस से बड़ा पहला बड़ा नंबर जो टू का मल्टीपल है वो कितना है, बत्तीस। तो बत्तीस में से उन्नीस यानी नंबर ऑफ टीम माइनस कर दो, आपके आ जाएंगे क्या, बाईस, ठीक है।
और अगर बाईस इवन नंबर में आते हैं, अगर बाईस इवन नंबर में आते हैं तो बराबर बराबर ऊपर दो और लोअर दो में बढ़ जाएंगे। ठीक है, जैसे मान लो कितने आए बाईस, चार बाई आए, तो चार में से दो बाई अपर टीम को दिया जाएगा, अपर हाफ की टीमों को, और दो बाई लोअर हाफ की टीमों को। लेकिन आपके बाईस अगर ऑड आते हैं तो फिर अपर हाफ की टीमों को और लोअर हाफ की टीमों को कितने बाईस मिलेंगे, इसका एक फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या है? Number of byes minus one by two, ये अपर हाफ की टीमों को मिलेगा इतने बाईस, और number of byes plus one by two इतने बाईस लोअर हाफ की टीमों को मिलेगा। ठीक है, अब समझाऊं, अब देखो इसको एक, ठीक है, अब लास्ट में आपको कितने बाईस मिलेंगे वो समझ में आ गया। अब बाई सबसे पहला किसको दिया जाता है, तो हमेशा पहला बाई जो दिया जाता है वो last team of lower half. ये सारे क्वेश्चन आते हैं क्योंकि हमने पढ़ा था ना, मान लो ए बी सी और डी और ई, तो अपर हाफ में कितनी टीम है, तीन टीमें, लोअर हाफ में दो टीमें। ठीक है, तो पहला बाई किसको मिलेगा, first bye will be given to the last team of lower half. तो ये लोअर हाफ है, लोअर हाफ की लास्ट टीम कौन है, ई, तो सबसे पहला बाई इसको मिलेगा। यहां जो भी टीम होगी उसको पहला बाई मिलेगा। फिर अगला सेकंड बाई किसको मिलेगा, first team of upper half, तो अपर हाफ की पहली टीम कौन है, ए, तो उसे दूसरा बाई मिलेगा। तो यही रूल फॉलो करना है, हमेशा यही रूल फॉलो करना है, उस पर क्वेश्चन आता है। बात समझ में आ गई? देखो ठीक है, तो यहां सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं। मैं चाहूंगा कि आ, इस पर आपको एक क्वेश्चन कराया जाए, इस पे बहुत सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ना, इसीलिए मैं क्वेश्चन करा रहा हूं। मान लेते हैं मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया, एन की वैल्यू, यानी एन मतलब क्या है बच्चों बताओ, एन का मतलब है number of team. Number of teams कितनी है, नंबर ऑफ टीम्स मान लेते हैं आठ, एन की वैल्यू आठ है। ठीक है, तो अब मैं आपसे पूछता हूं एक एक करके, बताओ नंबर ऑफ टीम्स का नंबर ऑफ मैचेस कितने होंगे। तो नंबर ऑफ मैचेस का हमने क्या फॉर्मूला पढ़ा था, एन माइनस वन। तो एन कितना है, एट, एट माइनस वन, तो नंबर ऑफ मैचेस कितने आ जाएंगे, सेवन। ठीक है, अब क्योंकि एन की वैल्यू आठ है, अब हम क्या करते हैं आप ही बताओ, हमने क्या पढ़ा था, हम अब टीमों को लोअर और अपर हाफ में डिवाइड करते हैं। तो if the total number of participating teams are even in number, तो क्या हमारी टीम जो पार्टिसिपेट कर रही है वो इवन नंबर है? हाँ है। तो फिर हम क्या करेंगे, हम टीमों को आधा आधा बांट देंगे, है कि नहीं? तो हम इस तरीके से टीमों को बांट देंगे, ठीक है। तो रूल क्या फॉलो करना है, अगर इवन नंबर है तो मैंने बताया था n by two n by two, n मतलब नंबर ऑफ टीम्स है ना, तो n by two, तो n by two यानी कितने, आठ बटे दो, चार टीमें, तो चार टीमें अपर हाफ में, अपर हाफ में चार टीमें, और n by two यानी चार टीमें लोअर हाफ में, ठीक है। अब आती है बाईस देने की बात। तो बाईस देने के लिए मैंने क्या बताया था, नंबर ऑफ बाईस कैसे कैलकुलेट करेंगे। अब आपको नंबर ऑफ बाईस कैलकुलेट करना है। तो क्या नंबर ऑफ टीम आठ के मल्टीपल में है, टू के, नंबर ऑफ टीम टू के मल्टीपल में है, तो टू की पावर टू फोर एट, हाँ ये जो नंबर ऑफ टीम्स है वो तो टू के मल्टीपल में है। और मैंने पढ़ाया था कि अगर, अगर क्या हो, नंबर ऑफ टीम्स टू के मल्टीपल में है, नंबर ऑफ टीम्स टू के मल्टीपल में है तो बाईस देने की जरूरत नहीं है, नो बाईस। तो क्योंकि मेरी टीम टू के मल्टीपल में है तो नंबर ऑफ बाईस क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। अब मैं एक दूसरा नंबर लेके सॉल्व करता हूं, अब मैं एक दूसरा नंबर लेके आपको सॉल्व करवाता हूं, देखते हैं आप लोग सॉल्व कर पाते हो कि नहीं। नंबर ऑफ टीम मैंने ले लिया बारह, ठीक है। अब मैं आपसे कहता हूं कि n की वैल्यू पता चल गई तो बताओ नंबर ऑफ मैचेस। तो number of match knockout tournament में नंबर ऑफ मैचेस निकालने का फॉर्मूला एक ही है, n minus one. तो क्या करोगे, बारह माइनस एक यानी ग्यारह मैचेस होंगे। तो नॉकआउट टूर्नामेंट में अगर बारह टीमें खेल रही हैं तो नंबर ऑफ मैचेस कितने होंगे, ग्यारह, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको अपर और लोअर हाफ में टीमों को डिवाइड करेंगे, है कि नहीं। तो ये रहा, ये रहा अपर हाफ और ये रहा लोअर हाफ। तो हमने क्या पढ़ा था, अगर नंबर ऑफ टीम्स इवन है तो अपर और लोअर हाफ में कितनी कितनी टीमें होती है, n by two n by two. तो बारह बटे दो यानी छह टीमें ऊपर छह टीमें नीचे, ठीक है। अब बात आती है नंबर ऑफ बाईस की।
नंबर ऑफ बाइज, तो क्या 12 टू के मल्टीपल में आता है? देखो टू फोर एट सिक्सटीन, नहीं यार बारह तो टू के मल्टीपल में नहीं आता है। इवन है, इवन है लेकिन टू के मल्टीपल में नहीं आ रहा है ना। टू के मल्टीपल में आता है तो अगर नंबर ऑफ टीम्स टू के मल्टीपल में है तो नंबर ऑफ बाइज कितनी हो? जीरो। लेकिन ये टू के मल्टीपल में नहीं है तो नंबर ऑफ बाइज कैसे निकालेंगे? तो इस बारह से अगला बड़ा नंबर जो टू के मल्टीपल में आता है, अगला बड़ा नंबर जो पहला बड़ा नंबर जो बारह से बड़ा नंबर होना चाहिए और टू का मल्टीपल भी होना चाहिए। तो अगर टू का मल्टीपल देखें तो दो चार छह आठ सोलह है ना। तो बारह से बड़ा नंबर, पहला बड़ा नंबर जो टू का मल्टीपल है वो तो सोलह है, है ना, ठीक है। तो यहां आपका आ जाएगा कितना, टू की power one two three four five, two की पावर फाइव माइनस ट्वेल्व यानी सोलह माइनस बारह, तो ये आ जाएगा आपका चार बाईस, ठीक है। कितने आ जाएंगे, चार बाईस आ जाएंगे। तो अगर बाईस इवन है, नंबर ऑफ बाईस इवन है, तो हमने क्या पढ़ा था, अगर आपके नंबर ऑफ बाईस इवन है, for even byes will be placed in upper and lower half, ठीक है। इवन नंबर ऑफ बाईस में बराबर बराबर बांट देंगे, तो यानी कि चार बाईस में से दो बाई ऊपर, दो बाईस ऊपर और दो बाईस नीचे, लोअर हाफ की टीमों को, ठीक है। बात समझ में आ गई। अच्छा, अगर ये देखा जाए कि कितने नंबर ऑफ राउंड कितने होंगे, ये जो पावर है ना, ये पावर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पावर क्या बताता है, ये पावर राउंड कितने मैचेस होंगे, नंबर ऑफ राउंड, टूर्नामेंट के कितने राउंड होंगे, ये वो बताता है, ठीक है। टूर्नामेंट का पांच राउंड में होगा, चार राउंड में होगा, तीन राउंड में होगा, तो ये जो पावर है वो ये बताता है, ठीक है, क्लियर। अब एक और नंबर देता हूं मैं आपको, अब मैं आपको एक और नंबर देता हूं, एन की वैल्यू है थर्टीन। अब आप बताइए क्या होगा, तो नंबर ऑफ मैचेस कितने हो जाएंगे, फॉर्मूला वही लगाना है, सॉल्व करो मेरे साथ। नंबर ऑफ मैचेस तो कितने हो जाएंगे, एन माइनस वन, तेरह माइनस वन यानी बारह, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब टीमों को अपर और लोअर हाफ में डिवाइड करते हैं। ये सारा कुछ मैं नॉकआउट टूर्नामेंट का बता रहा हूं, सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहीं से आते हैं। अब टीमों को अपर और लोअर हाफ में डिवाइड करते हैं, अपर हाफ लोअर हाफ।
ठीक है। अब आपने देखा कि जो नंबर ऑफ टीम है वो ऑड है, तो ऑड के केस में लोअर और अपर हाफ में कैसे डिवाइड करते थे याद करो। अगर नंबर ऑफ टीम्स ऑड है तो अपर हाफ में n plus one by two और लोअर हाफ में n minus one by two, ठीक है। चलिए, तो इसका मतलब कि यहां हो जाएगा n plus one by two, तेरह प्लस वन, n क्या है, नंबर ऑफ टीम। n का मतलब याद रखना हमेशा नंबर ऑफ टीम्स, कितनी टीमें हैं, पाँच छः बारह तेरह जो भी, n का मतलब हमेशा यही होता है, ठीक है। नंबर ऑफ टीम्स अलग है, नंबर ऑफ मैचेस अलग, नंबर ऑफ राउंड अलग, तीनों को निकालने का फॉर्मूला अलग। तो n plus one by two तो तेरह प्लस वन चौदह, चौदह बटे दो सात, ठीक है। और ये हो जाएगा n minus one by two, तेरह माइनस वन बारह, बारह बटे दो छः। तो अपर हाफ में सात टीम है, लोअर हाफ में छह टीम है। अब मुझे क्या निकालना है, नंबर ऑफ बाइज। तो मैंने क्या देखा, क्या मेरी नंबर ऑफ टीम्स टू के मल्टीपल में है? नहीं। अगर होती तो नंबर ऑफ बाइज जीरो हो जाते। टू के मल्टीपल में नहीं है तो मैं क्या करूंगा, तो मैं तेरह से बड़ा नंबर, पहला बड़ा नंबर जो टू का मल्टीपल हो, तो टू का मल्टीपल टू फोर एट सिक्सटीन थर्टी टू, तो कहीं ना कहीं सोलह है। तेरह से बड़ा पहला बड़ा नंबर जो टू का मल्टीपल है वो सोलह है, तो सोलह माइनस बारह मैं करूंगा तो ये आ जाएगा चार, तो ये आ जाएगा नंबर ऑफ बाईस, ठीक है। और सोलह का मतलब ये हुआ, सोलह का मतलब टू की पावर फाइव है ना, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, टू की पावर फाइव। तो ये जो फाइव है ये क्या बता रहा है, नंबर ऑफ राउंड, कितने नंबर ऑफ राउंड मैचेस होंगे, नंबर ऑफ राउंड बता रहा है। तो ये नंबर ऑफ राउंड ये पता होता है, number of n minus one से नंबर ऑफ मैचेस निकलते हैं, ठीक है। अब बाईस कितने आ गए, फोर, तो बाईस क्या है, इवन है ना, इवन है, इवन है तो दो बाई ऊपर दो बाई नीचे। लेकिन लेकिन अगर बाईस ही ऑड आ जाए तो, अगर बाईस ही ऑड आ जाए तो, तो क्या करें। अब देखो यहां अगर 19 नंबर लेके चले, नंबर ऑफ टीम्स 19 लेके चले तो देखो क्या आता है। नंबर ऑफ टीम्स कितनी है, तो हम ले लेते हैं नंबर ऑफ टीम्स 19 है। अब आप ही बताओ नंबर ऑफ मैचेस कितने होंगे, तो अब उसका फॉर्मूला आपको याद आ गया है, n minus one number of matches. ये तो ये सदाबहार फॉर्मूला है, चाहे टीमें ऑड हो या इवन हो, इवन में भी टू के मल्टीपल में हो या ना हो, ठीक है, उस पर ध्यान नहीं रखना, ये फॉर्मूला हमेशा अप्लाई होगा। तो 19 माइनस वन यानी 18 मैचेस होंगे, ठीक है। अब आता है टीमों को अपर और लोअर हाफ में डिवाइड करना, अपर हाफ और लोअर हाफ।
तो इसमें यह देखना था कि टीमें ऑड हैं कि इवन, तो ऑड है तो ऑड है तो क्या करेंगे, तो n plus one by two वाला फॉर्मूला लगाएंगे ऊपर और नीचे n minus one by two. तो nineteen plus one twenty by two, तो ऊपर दस टीमें नीचे नौ टीमें। अब आता है अपर और लोअर हाफ में नंबर ऑफ टीम्स पता चल गया। अब आता है नंबर ऑफ बाइज निकालना। तो बाइज कैसे निकालेंगे, तो मैं ये देखूंगा क्या ये टू के मल्टीपल में है, नहीं, तो नंबर ऑफ बाइज जीरो होंगे, नहीं। नंबर ऑफ बाइज तभी जीरो होते हैं जब नंबर ऑफ टीम्स भी टू के मल्टीपल में है। टू के मल्टीपल में इवन होने से काम नहीं चलेगा, टू का मल्टीपल होना जरूरी है। तो ये कैसे निकालेंगे, तो नंबर ऑफ बाइज निकालने के लिए उन्नीस से बड़ा नंबर, पहला बड़ा नंबर जो टू का मल्टीपल हो, तो टू का मल्टीपल दो चार आठ सोलह बत्तीस, तो उन्नीस से बड़ा पहला बड़ा नंबर जो टू का मल्टीपल है वो तो बत्तीस है, तो बत्तीस में से उन्नीस को माइनस कर देंगे तो आपका बाईस कितने आ जाएंगे, <clears throat> तेरह। टोटल नंबर ऑफ बाईस कितने आ जाएंगे, नौ तीन बारह कैरी एक दो तीन, तो बत्तीस, तो नंबर ऑफ बाईस आ जाएंगे तेरह। ठीक है, अब ये जो बाईस हैं ये आपके ऑड है ना, तो अभी तक क्या थे, हर जगह नंबर ऑफ बाईस कितने आ रहे थे, even, number of byes even. तो नंबर ऑफ बाईस इवन आ रहे थे तो, तो हमने आधा आधा बाईस बांट दिया। लेकिन जब बाईस आपके ऑड आ जाएंगे तब क्या करोगे, तो अपर हाफ में कितने बाईस आएंगे, तो अपर हाफ में number of byes minus one by two और लोअर हाफ में नंबर ऑफ बाइज, यहां आप बाइज हैं ध्यान रखना, number of byes plus one by two, ये चलेगा। तो नंबर ऑफ बाइज कितने आए थे, तेरह, तो तेरह माइनस वन, इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करोगे तो तेरह माइनस वन मतलब बारह, बारह बटे दो, छह बाई ऊपर, तेरह में से छह बाई ऊपर, और नंबर ऑफ बाईस प्लस वन, तेरह प्लस वन चौदह, चौदह बटे दो सात, तो सात बाईस ऊपर। तो अपर और लोअर हाफ में जब टीमों को डिवाइड करते हैं, जब नंबर ऑफ टीम ऑड है तो यहां प्लस और यहां माइनस होता है, लेकिन जब नंबर ऑफ बाइज को हम अपर और लोअर हाफ में डिवाइड कर रहे होते हैं और नंबर ऑफ बाइज अगर ऑड है तो फिर नंबर ऑफ बाइज में ऊपर माइनस आता है, नीचे प्लस आता है। तो इस वाले फॉर्मूले और इस वाले फॉर्मूले में कंफ्यूज मत होना, अक्सर कंफ्यूजन हो जाता है, इसीलिए मैं बता रहा हूं।
ठीक है, अब आपसे पूछ ले टोटल नंबर ऑफ राउंड, कितने राउंड मैचेस होंगे, तो ये आपको ध्यान रखना है कि जितने की पावर बनेगी, तो ये कितने की पावर बन रही है, ये पांच की पावर बन रही है, एक दो तीन चार पांच, तो इसका मतलब पांच राउंड मैचेस होंगे इस नॉकआउट टूर्नामेंट में। अगर 19 टीमें नॉकआउट टूर्नामेंट खेलेंगी तो पांच राउंड मैचेस होंगे। कितने मैचेस होंगे? 18 मैच होंगे। अपर हाफ में कितने टीमें होंगी? 10। लोअर हाफ में कितने टीमें होंगी? 9। अपर हाफ की कितने टीमों को नंबर ऑफ बाइज मिलेंगे? 6 टीमों को बाइज मिलेंगे और यहां 7 बाइज मिलेंगे। सबसे पहले किसको बाई मिलेगा वो मैंने आपको बता दिया है कि लोअर हाफ की लास्ट टीम को सबसे पहले बाई मिलता है, है ना। फिर सेकंड बाई किसको मिलता है? अपर हाफ की पहली टीम को। फिर तीसरा बाई किसको दिया जाता है? Last team of upper half. इस तरीके से चलता है। फिर फोर्थ बाई किसको मिलेगा? फोर्थ बाई मिलेगा आपका first team of lower half. ऐसे चलेगा, ठीक है। यही रूल होता है बाईस अलॉट करने का, ठीक है। तो ये नॉकआउट टूर्नामेंट की बात है। लेकिन अगर लीग टूर्नामेंट है, लीग को राउंड रॉबिन भी कहते हैं, तब आपका फॉर्मूला क्या है? तो फॉर्मूला आपका ही बदल जाएगा। तब आपको ध्यान रखना है कि अगर नंबर ऑफ टीम्स एन है तो नंबर ऑफ मैचेस कितने होंगे? N into N minus one by two, चाहे नंबर ऑफ टीम्स ऑड हो या इवन हो। तो नॉकआउट टूर्नामेंट में नंबर ऑफ मैचेस निकालने का फॉर्मूला क्या है? एन माइनस वन। लेकिन लीग या राउंड रॉबिन फिक्चर में नंबर ऑफ मैचेस निकालने का फॉर्मूला क्या है? N into N minus one by two. बात समझ में आ गई? हाँ सर समझ में आ गई। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। Even number of teams in tournament does not require giving of any bye to any team and to find out the number of round formula will be number of teams minus one. ठीक है, तो total number of team six है तो नंबर ऑफ राउंड। अब देखो राउंड रॉबिन में नंबर ऑफ राउंड निकालना है तो राउंड रॉबिन में फिक्चर दो तरीके से बना सकते हैं, साइक्लिक मेथड से और स्टेयर केस मेथड से। ठीक है, तो नंबर ऑफ राउंड अगर निकालना है, नंबर ऑफ मैचेस निकालने का तो फॉर्मूला पता चल गया n into N minus one by two. लेकिन नंबर ऑफ राउंड निकालना है तो अगर लीग टूर्नामेंट है और आपको नंबर ऑफ राउंड निकालना है तो आप ये देखो कि कितने टीमें हैं, जितने टीमें होंगी number of teams minus one करोगे तो नंबर ऑफ राउंड निकल कर आ जाएगा। बात समझ में आ गई? तो even number of teams in tournament does not require giving of any bye to any team and to find out the number of round formula will be number of teams minus one. तो लीग टूर्नामेंट में दो चीजें याद रखनी है, दो फॉर्मूले, नंबर ऑफ मैचेस का फॉर्मूला ये है और जो नॉकआउट में नंबर ऑफ मैचेस का फॉर्मूला था वही फॉर्मूला लीग टूर्नामेंट में नंबर ऑफ राउंड निकालने का है।
ठीक है, जो नंबर ऑफ मैच निकालने का फॉर्मूला है नॉकआउट टूर्नामेंट में, वही फॉर्मूला लीग टूर्नामेंट में नंबर ऑफ राउंड निकालने का है। बात समझ में आ गई? ठीक है, तो ये दो मेथड से हम फिक्सचर बनाते हैं, स्टेयरकेस मेथड से और साइक्लिक मेथड से। दोनों लीग टूर्नामेंट का ही पार्ट है। चलिए अब आता है पोस्चरल डिफॉर्मिटीज। तो पोस्चरल डिफॉर्मिटीज में जो पढ़ना है उसमें kyphosis, lordosis, bow legs, knock knee, flat foot, round shoulder, scoliosis, इनसे क्वेश्चन आते हैं। डायग्राम देकर पूछेगा कि ये कौन सा डिफॉर्मिटी है। डिफॉर्मिटी मतलब स्ट्रक्चर जैसा होना चाहिए वैसा नहीं है। और पोस्चरल मतलब हमारे पोस्चर, हमारे हमारे खड़े रहने का जो तरीका है, पोस्चर में हमारा हो सकता है कि कमर झुक गया हो, या हमारा वर्टिब्रल कॉलम टेढ़ा हो गया हो, या हमारे घुटने लड़ रहे हैं, है ना, तो वो पोस्चरल डिफॉर्मिटी है। तो इसको डायग्राम से समझो। तो अगर आपके घुटने टकरा रहे हैं चलते समय, आपका पैर ऐसा है तो घुटने टकराएंगे, और जब आप दौड़ने कोशिश कोशिश करोगे तो दौड़ नहीं पाओगे, तो इसे कहते हैं नॉकनी। तो ये किसका डायग्राम है? नॉकनी का। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं। नॉकनी को ही गेनु वलगम भी कहा जाता है, ये भी ध्यान रखना, जिसमें नीज का, घुटनों का मिस अलाइनमेंट हो जाता है, और ये किधर की तरफ? टुवर्ड्स इनवर्ड, अंदर की तरफ, अंदर की तरफ अलाइनमेंट हो जाता है। तो इससे घुटने टकराते हैं, टकराते हैं यानी नॉक करते हैं। तो ये याद रखना नॉक नी में क्या कंडीशन है, ठीक है, और इसे गेनु वलगम भी कहते हैं। डन। चलिए फिर आता है बोलेक्स। बोलेक्स में जो अलाइनमेंट होता है नी का वो थोड़ा बाहर की तरफ हो जाता है। देखो यहां अंदर की तरफ अलाइनमेंट हुआ था घुटनों का, बो लेग में ये बाहर की तरफ, जिससे थोड़ा ऐसा स्ट्रक्चर आता है। तो ये डायग्राम से आपको क्वेश्चन आएगा बोर्ड CUET एग्जाम में। और बो लेग को हम गेनु वरम कहते हैं, नॉक नी को गेनु वलगम और बो लेग को गेनु वरम। तो इसमें जो आपका जो बो लेग, बो बो मतलब तीर धनुष के जो धनुष होता है, वो धनुष ऐसा ही होता है ना, तो यहां भी तो ऐसा लग रहा है कि धनुषाकार हो गया है, ठीक है। तो यहां जो अलाइनमेंट होता है वो आउटवर्ड हो जाता है। When the legs curve outward at the knees while the feet and ankles touch, infant मतलब आपके फीट और एंकल टच होंगे लेकिन घुटने दूर हो जाएंगे, तो इसे हम बो लेग कहते हैं, जिसका दूसरा नाम है गेनुवरम, ठीक है। ये भी पोस्चरल डिफॉर्मिटी है। फ्लैट फुट, फ्लैट फुट का मतलब आपका ये जो आर्क बन रहा है जिसके वजह से पैरों का निशान ऐसा होना चाहिए, ऐसा ना होकर ये आर्क बन ही नहीं रहा है और पैरों का निशान ऐसा है, तो ये कंडीशन है फ्लैट फुट की। तो आप भी जब आर्मी या एयरफोर्स या नेवी या डिफेंस फोर्सेस में आप जाएंगे अगर, अगर आपका मन है, सपना है कि मैं डिफेंस ज्वाइन करूं, तो फिजिकल फिटनेस टेस्ट पास करना होता है, और फिजिकल टेस्ट में नॉक नी वाले, फ्लैट फुट वाले अलाउड नहीं रहते, क्योंकि फ्लैट फुट वालों को से एक प्रॉब्लम यह है कि पहली बात उनके घुटनों पे जोर पड़ता है और वो चल दौड़ नहीं सकते ज़्यादा तेज, क्योंकि उनका जो फुट है वो फ्लैट है। तो ये सारे जो क्वेश्चन मैं करा रहा हूं ये डायग्राम देकर पूछे जा सकते हैं कि बताओ ये कौन सा डायग्राम है, फ्लैट फुट का है कि नॉक नी का है, किसका है, तो ये फ्लैट फुट का है। ठीक है, क्लियर। स्कॉलियोसिस में क्या होता है? स्कॉलियोसिस देखो ध्यान से देखो डायग्राम, आपका ये जो वर्टिब्रल कॉलम है, वर्टिब्रल कॉलम है सीधा ना होकर ये थोड़ा टेढ़ा हो गया है कि नहीं, है कि नहीं बताओ। तो ये जो एरिया है थोरेसिक रीजन पर, ये आपका या तो लेफ्ट या तो राइट की तरफ अगर बेंड हो जाए, सीधा ना हो, तो इसे स्कोलियोसिस कहते हैं। काइफोसिस में क्या होता है? काइफोसिस में, काइफोसिस में ये जो आपका वर्टिब्रल कॉलम है ये थोड़ा अंदर की तरफ ज्यादा बेंड हो जाता है, अंदर की तरफ ज्यादा कर्वेचर इसका बढ़ जाता है। ठीक है, ये एबनॉर्मल कंडीशन यहां है। It is a condition of spine where the curvature of the upper back, ये याद रखना, अपर बैक गेट्स एग्जेजरेटेड और इंक्रीजेस, यानी कि अपर बैक, अपर बैक मतलब ये, सॉरी ये नीचे नहीं, ये जो अपर बैक है, बैक देख रहे हो, बैक का जो अपर पोर्शन है उसका कर्वेचर ज्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, और फिर आता है लॉर्डोसिस। तो यहां ये वाला जो बैक का जो पोर्शन है, अपर बैक मतलब ये वाला पोर्शन, अगर ये कुबड़ की तरह, जैसे आपने देखा कुछ लोगों का कुबड़ निकल आता है, तो अगर ये कर्वेचर बहुत ज्यादा है, अगर ये ऐसा होना चाहिए था और ये थोड़ा ऐसा है, तो आपके पीठ पे अपर बैक पे कुबड़ निकल आया, तो ये काइफोसिस है। और लॉर्डोसिस में क्या होता है कि ये जो लोअर बैक है ये अंदर की तरफ ज्यादा धंस जाता है, तो this leads to an increase और exaggeration of the normal concavity of the lumbar region. तो लंबर रीजन में अगर प्रॉब्लम है, ये होता है लंबर रीजन, तो लंबर रीजन तो एल से याद रखना लॉर्डोसिस, एल से लंबर रीजन। ठीक है, अपर बैक में जो होता है दिक्कत वो काइफोसिस, और जो थोरेसिक कैविटी के आसपास जो होता है वो स्कोलियोसिस। तो ये स्कोलियोसिस का डायग्राम है, ये काइफोसिस अपर बैक में जो एक्स्ट्रा कर्वेचर होता है उसका डायग्राम है। और अगर लॉर्डोसिस में लंबर रीजन में, ये लंबर रीजन में अगर कर्वेचर स्पाइन का वर्टिब्रल कॉलम का कर्वेचर कुछ ज्यादा बढ़ जाए लंबर रीजन में, तो ये लॉर्डोसिस होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई।
चलिए अब आपका ये ध्यान रखना है, एक फीमेल एथलीट ट्रायड होता है। तो जब फीमेल कोई स्पोर्ट्स खेलती है तो फीमेल की बॉडी पर कुछ ज्यादा प्रेशर पड़ता है, तो such pressure put the athlete athlete's health at risk and leads to female athlete triad. तो फीमेल एथलीट ट्रायड में आपको इसका ट्रायड जो है वो ध्यान रखना है। The term triad which was described by American College of Sports Medicine in 1992 and the three components of this triad are disordered eating, amenorrhea, osteoporosis. अब क्वेश्चन आ जाएगा कैसे, which of the following is not the component of female athlete triad? तो इन तीनों के साथ साथ एक ऑप्शन और दे देगा, तो ये तीनों तो ट्रायड का, फीमेल ट्रायड का हिस्सा है, है ना। फीमेल एथलीट ट्रायड का तीन कंपोनेंट है। तीन कंपोनेंट क्या क्या है? डिसऑर्डर्ड ईटिंग यानी उल्टा सुल्टा खाना, एमिनोरिया यानी खून की कमी, और ऑस्टियोपोरोसिस यानी हड्डियों से कैल्शियम का निकलना जिससे हड्डियां कमजोर होती हैं। तो फीमेल एथलीट ट्रायड के ये तीन कंपोनेंट है। ट्रायड मतलब तीन, तो ये तीन हिस्से हैं। अगर इसके अलावा कोई दूसरा नाम दे, तीसरा नाम दे दिया तो फिर वो गलत हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कि ये हमारा जो फीमेल एथलीट ट्रायड बन रहा है उसके तीन हिस्से हैं। एक है ऑस्टियोपोरोसिस, फिर है आपका एमिनोरिया, और फिर आता है आपका डिसऑर्डर्ड ईटिंग। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये स्पेक्ट्रम है फीमेल एथलीट ट्रायड का, ये स्पेक्ट्रम है कि हड्डियां या तो बिल्कुल कमजोर होंगी तो ऑस्टियोपोरोसिस, और अगर आप हेल्दी हैं तो बोन हेल्थ अच्छी होगी। एमिनोरिया मतलब खून की कमी होगी एक्सट्रीम लेवल पे, या सबसे अच्छा कंडीशन है यूमिनोरिया, यूमिनोरिया मतलब आपका ब्लड लेवल ठीक ठाक है। फिर सबसे बुरा, देखो ये सबसे बुरा सबसे अच्छा, अब आपकी कंडीशन इसमें से किधर की तरफ है ये मेजर करते हैं, ठीक है। अगर आप उल्टा सुल्टा खा रहे हैं तो आप यहां हैं, और अगर आप ऑप्टिमम एनर्जी अवेलेबल है आपको, अगर सही से खा रहे हैं तो आप यहां हैं। तो आपकी इस ट्रायड में पोजीशन कहाँ है ये डिपेंड करती है। तो फीमेल एथलीट ट्रायड के तीन स्पेक्ट्रम है, याद रखना, एमिनोरिया, ऑस्टियोपोरोसिस और डिसऑर्डर्ड ईटिंग। अब उसके दो रेंज होंगे, सबसे बुरा सबसे अच्छा। बुरे वाले को रेड कलर से और अच्छे वाले को ग्रीन कलर से दिखाया गया, ठीक है। चलिए चलो फिर आता है अब योगा। तो योगा क्या है? Yoga as a preventive measure है फॉर लाइफस्टाइल डिजीजेस। तो योगा से क्वेश्चन आते हैं, डायग्राम देकर पूछेगा ये कौन सा योगा है, कौन सा आसन है, ठीक है। तो योगा मतलब आसन, और योगा हम क्यों करते हैं? योगा करते हैं हमारे लाइफ में से लाइफ स्टाइल डिजीजेस को दूर करने के लिए। अब सर ये लाइफ स्टाइल डिजीजेस क्या होते हैं? तो चार डिजीजें हैं जो लाइफ स्टाइल डिजीजेस हैं। इसमें पहला आता है मोटापा, ओबेसिटी, तो योगा में कुछ आसन हम ओबेसिटी को कम करने के लिए करते हैं। फिर आता है इसमें डायबिटीज, कुछ आसन हम डायबिटीज को कम करने के लिए करते हैं। फिर इसमें आता है हाइपरटेंशन, तो कुछ हम हाइपरटेंशन को कम करने के लिए करते हैं। और फिर आता है इसमें एस्थमा, ठीक है। तो कुछ हम जो आ, योगा करते हैं, आसन करते हैं, वो लाइफ स्टाइल डिजीज एस्थमा को कंट्रोल करने के लिए करते हैं। तो हमारे लाइफ स्टाइल डिजीजेस में आपके फिजिकल एजुकेशन के सिलेबस में ये चार एग्जाम्पल दिए गए, ठीक है। ओबेसिटी यानी मोटापा, डायबिटीज मतलब मधुमेह रोग, हाइपरटेंशन, ठीक है, और एस्थमा। और इन्हीं को कंट्रोल करने के लिए हम योगा करते हैं। और योगा वर्ड आया है युज वर्ड, संस्कृत के युज वर्ड से, जिसका मतलब होता है टू ज्वाइन, ज्वाइन करना, हाथों को जोड़ना, पैरों को जोड़ना या हाथों को पैरों को जोड़ना। तो आप देखो देखोगे कि कोई भी योगा का कोई भी आसन करे, हम हाथों पैरों को जरूर जोड़ते हैं, चाहे दो हाथों को जोड़ें या दोनों पैरों को जोड़ें या दोनों घुटने को जोड़ें या हाथ को पैरों से जोड़ें, जोड़ेंगे जरूर। तो योग का मतलब संस्कृत से युज वर्ड से आया है, जिसका मतलब होता है टू ज्वाइन। अब इन सभी के लिए अलग अलग आसन बने हैं कंट्रोल करने के लिए। तो ओबेसिटी को कंट्रोल करने के लिए अलग आसन, इनके लिए अलग आसन, इनके लिए अलग आसन, इसके लिए अलग आसन। तो देख लेते हैं कौन कौन से आसन है। तो पहला ओबेसिटी को, ओबेसिटी में सबसे पहले आप ओबेज ओबीज पर्सन हैं, आपको मोटापा है या नहीं ये पता कैसे लगेगा? तो इसके लिए बीएमआई हम कैलकुलेट करते हैं, that is body mass index. और इसका एक टेबल है और ये टेबल WHO ने डिसाइड किया है, ठीक है। अब किसी भी पर्सन का जो बॉडी मास इंडेक्स है वो केजी पर मीटर स्क्वायर में कैलकुलेट होता है। तो ये उसकी यूनिट है, बीएमआई की ये यूनिट है, आपको ध्यान रखनी है। किसी भी पर्सन की जो बीएमआई है उससे पता चलता है कि उस पर्सन को मोटापा है या नहीं है, ठीक है। तो बीएमआई कैलकुलेट किस में करेंगे? केजी पर मीटर स्क्वायर में। केजी आपकी मास हो गया, मीटर स्क्वायर एरिया हो गया। बात समझ में आ गई? तो बॉडी मास इंडेक्स का जो टेबल है अकॉर्डिंग टू WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, वो ये कहता है कि अगर आपका बीएमआई का स्कोर साढ़े अट्ठारह से कम है तो आप नॉर्मल वेट से भी कम हो, बहुत पतले हो, आपको मो, थोड़ा मोटा होना पड़ेगा। और अगर साढ़े अट्ठारह से पच्चीस, साढ़े अट्ठारह से लेकर पच्चीस से कम हो तो आपका वेट नॉर्मल है। अगर आपका बीएमआई पच्चीस से ज्यादा, पच्चीस या उससे ज्यादा है और तीस से कम है तो ओवरवेट है। तो यहां तक तो ओबेसिटी आपको मोटापा नहीं है, आप ओवरवेट तो हो हैं, लेकिन अभी आप मोटापा की कैटेगरी में नहीं आए। लेकिन जैसे ही आपका बीएमआई स्कोर तीस या उससे ज्यादा है तो ओबेसिटी की शुरुआत हो जाती है। और फिर ओबेसिटी में भी class one, class two, class three. तो ये ध्यान रखना है कि ओबेसिटी की शुरुआत किस नंबर से होती है। अगर आपका बीएमआई का स्कोर 30 है तो ओबेसिटी की शुरुआत हो गई, क्योंकि 25 और 30 से कम है, 25 से लेकर और 30 से कम तक ओवरवेट है। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। बीएमआई कैलकुलेट करने को भी कहा जाता है, आपको हाइट दे देगा, आपको मास दे देगा, बीएमआई कैलकुलेट करो और फिर बीएमआई के स्कोर से ये बताओ, आपको स्कोर दे देगा। जैसे बोल देगा कि एक पर्सन का जो बीएमआई स्कोर है वो 24.7 है, तो बताओ वो किस कैटेगरी में आएगा। तो अब आपको ये याद होना चाहिए कि भैया साढ़े अट्ठारह से लेकर और 25 से कम, तो ये वैल्यू 25 से कम है तो लेस देन 25 नॉर्मल वेट में आया, तो फिर उसका कैटेगरी क्या होगा, नॉर्मल वेट। अगर बोल दिया कि भैया बीएमआई कितना है, 28.3 है, तो 28.3, 28.3 30 से कम है, 25 और उससे ज्यादा है, तो 25 से लेकर 30 से कम तक ओवरवेट, तो फिर ये पर्सन ओवरवेट की कैटेगरी में। 30 से लेकर 35 से कम तक क्लास 1 ओबेसिटी, 35 से लेकर 40 से कम तक क्लास 2 ओबेसिटी, 40 या उससे ज्यादा क्लास 3 ओबेसिटी। तो ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो ओबेसिटी का पता बॉडी मास इंडेक्स से कंफर्म है, 100% कंफर्म है, यहां से क्वेश्चन आपको मिलेगा CUET एग्जाम में, ठीक है। चलो अब ओबेसिटी को कम करने के लिए आपको ये चार आसन याद रखना है। ये वज्रासन, वज्रासन है ना, बैठ जाओ इस तरह वज्रासन, हस्तासन इस तरीके से हाथ जोड़ लो, त्रिकोण आसन, देखो त्रिकोण यानी ट्रायंगल बन रहा है तो ये त्रिकोण आसन, और ये डायग्राम देकर पूछे भी जाते हैं। और चौथा है आपका अर्ध मत्स्येंद्र आसन। इन चारों आसन करने से, योगा करने से आपका मोटापा कम होता है। वज्रासन, हस्त आसन, त्रिकोण आसन क्योंकि ट्रायंगल बन रहा है, और अर्ध मत्स्येंद्र आसन याद रहेगा, डायग्राम देखकर पहचान लोगे, ठीक है। अब यहां मैं याद करने का एक तरीका बताता हूं। जैसे मेरे दादाजी हैं, वो हमेशा दोपहर में खाना खाने के बाद या रात में खाना खाने के बाद इस पोजीशन में 15-20 मिनट बैठते हैं। तो वो हमको बताए थे कि मैं वज्रासन कर रहा हूं। तो वज्रासन करने से हमारा जो पित्त है, बाइल है, वो अच्छा वर्क करता है, ज्यादा क्वांटिटी में निकलता है। और पित्त किसको डाइजेस्ट करता है? फैट को। फैट को डाइजेस्ट, डाइजेशन प्रॉपर होगा तो मोटापा नहीं होगा, ठीक है, समझ में आया? चलिए फिर हस्त आसन में भी दो आसन है। ये जो हस्त आसन है इसमें भी दो कैटेगरीज हैं।
पदहस्तासन और ये हस्तासन जो नॉर्मली था ही, ऊर्ध्व हस्तासन है ना। तो ये पदहस्तासन है और ये ऊर्ध्व हस्तासन है। तो हस्तासन में भी दो केस है। फिर आता है डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए। तो डायबिटीज मैंने आपको बताया था कि हमारी अगर पैंक्रियाज, हमारी पैंक्रियाज जो इंसुलिन हार्मोन बनाता है, इंसुलिन हार्मोन क्या करता है, ब्लड के शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। और अगर इंसुलिन हार्मोन बनेगा ही नहीं तो ब्लड का शुगर लेवल कंट्रोल ही नहीं होगा, तो ब्लड में शुगर लेवल बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, उसको कंट्रोल करने वाला इंसुलिन हार्मोन है ही नहीं। कौन बनाता है? पैंक्रियाज बनाता है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो हमारे ब्लड का शुगर लेवल जरूरत से ज्यादा बढ़ जाएगा और इसी को कहेंगे डायबिटीज। तो ये ध्यान रखना है कि पैंक्रियाज कौन सा हार्मोन बनाती है, इंसुलिन हार्मोन। और ये हार्मोन किसको कंट्रोल करता है, ब्लड में ग्लूकोज को लेवल को। और अगर पैंक्रियाज ये इंसुलिन हार्मोन नहीं बनाएगी तो ब्लड का शुगर लेवल कंट्रोल में नहीं आएगा और शुगर लेवल बढ़ता जाएगा और आपको डायबिटीज हो जाएगा। तो डायबिटीज में आपको ये क्वेश्चन बन सकता है कि डायबिटीज जो होता है वो किस हार्मोन की कमी कमी से होता है, तो आंसर है इंसुलिन हार्मोन। और ये हार्मोन कौन सा ग्लैंड बनाता है, पैंक्रियाज बनाता है। फिर डायबिटीज में भी टाइप वन है, टाइप टू है। टाइप वन जो डायबिटीज है उसमें इंसुलिन बन ही नहीं पाता बॉडी में, और टाइप टू डायबिटीज में body produces insulin but enable to use it effectively. अगर आपको टाइप वन डायबिटीज है तो आपके शरीर में इंसुलिन बन ही नहीं रहा है, और अगर आपको टाइप टू डायबिटीज है तो आपके शरीर में इंसुलिन बन रहा है लेकिन शरीर में उस इंसुलिन का यूज नहीं हो पा रहा है शुगर को कंट्रोल करने के लिए। ये अंतर है टाइप वन और टाइप टू डायबिटीज में, ठीक है। और डायबिटीज से आंखों की रोशनी चली जाती है, गैंग्रीन हो जाता है, अगर कहीं चोट लग गई चोट ठीक नहीं होगी और सड़ जाएगी और फिर उतना पार्ट काटना पड़ जाता है, किडनी फेल हो जाता है, बहुत प्रॉब्लम है डायबिटीज से। अब डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए कौन कौन से आसन है? एक है ये सांप जैसा पोजीशन, ऐसा लग रहा है ना कोबरा, तो ये भुजंग आसन, भुजंग मतलब सांप होता है। फिर ये कौन सा आसन है? पश्चिमोत्तान आसन। ये सब ये सब डायग्राम देकर पूछेगा, बोल देगा ये बताओ कौन से आसन, चार ऑप्शन दे देगा। तो ये कौन सा आसन है? ये पवन मुक्त आसन है। मान लो कि यहां से वो फार्टिंग कर रहा है, पवन मुक्त हो रही है, तो पवन मुक्त आसन <laughs> है कि नहीं? ऐसे थोड़ा कॉमेडी कर दिया मैंने ताकि आपको याद रहे। समझ में आई बात है ना? तो इस तरीके से ये तीन आसन, भुजंग आसन, पवन मुक्त आसन और पश्चिमोत्तान आसन से डायबिटीज कंट्रोल में आता है।
अब आता है एस्थमा। एस्थमा में क्या होता है, हमारे फेफड़ों में जो नली है ना सांस वाली, वो सिकुड़ जाती है। देखो पहले इतनी चौड़ी थी, अब इतनी चौड़ी हो गई, मतलब पतली हो गई। तो सांस हवा को जाने का रास्ता पहले ज्यादा था, अब रास्ता कम हो गया, क्योंकि इनसे जो चिपचिपा म्यूकस निकल रहा था वो बहुत ज्यादा सिक्रीट हो रहा है। तो ऐसे चीजों को हम, ऐसी बीमारी को हम एस्थमा कहते हैं। तो asthma is a condition in which a person airways in the lungs become narrow. जो फेफड़ों में हवा का रास्ता है वो रास्ता पतला हो जाता है, सिकुड़ जाता है, तो एयर फ्लो में दिक्कत आती है और फिर ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है। अगर आपको अस्थमा है किसी को, वो कस के दौड़ जाए तो उसकी सांसें ऊपर नीचे चलने लगेंगी। ठीक है, समझ में आया? तो एक इन्फ्लेमेशन डिजीज है और इसमें ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है। तो ब्रीदिंग में उसके सिम्टम्स क्या हैं? आपका चेस्ट पेन होगा, थकान महसूस करोगे, हमेशा नाक में जैसे होता है कि स्नीजिंग, छींक आती है, कफिंग होती रहेगी हमेशा, है ना, और फिर रात भर सो नहीं पाओगे। ये सब सिम्टम्स हैं अस्थमा के। अब इसको कंट्रोल करने के, अस्थमा को कंट्रोल करने के आसन है सुख आसन, आराम से सुख पोजीशन में बैठ गए। चक्र आसन, चक्र बन रहा है। फिर गौमुख आसन, तो गौमुख आसन, चक्र आसन और सुखासन। आपको देखो आसन में दो चीजें याद रखनी है। पहली बात तो आसन का देखकर ही समझ में आ, जा, आ जाना चाहिए कौन सा आसन है। तो जैसे ये आसन है, अरे वह तो चक्र बन रहा है, तो ये चक्र आसन है। और ये किसके लिए बना है? एस्थमा को ठीक करने के लिए बना है। तो कौन सी आसन का पोजीशन, आसन का नाम और आसन से कौन सी बीमारी, लाइफस्टाइल डिजीज ठीक होगी, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, चलिए फिर आता है मत्स्य आसन, मछली की तरह शरीर हो गया। पर्वत आसन, देखो पोजीशन कैसा है, पर्वत जैसा है। तो देखो योगा का आसन पहचानना बहुत आसान है, शेप से पहचान लोगे। भुजंग आसन सांप जैसा था, है ना, है कि नहीं? पर्वत आसन पर्वत जैसा पोजीशन हो जाएगा। मत्स्य आसन, मत्स्य मतलब मछली, तो आपका शरीर मछली की तरह हो जाएगा। क्लियर? चलो फिर आता है अगला जो लाइफस्टाइल डिजीज, वो है हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन मतलब आपका बीपी बढ़ गया, ब्लड प्रेशर। तो नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है? 120-80 मिलीमीटर एचजी। और अगर आपका ब्लड प्रेशर इससे ज्यादा बढ़ जाए तो उसको कहते हैं हाइपरटेंशन। हाई ब्लड प्रेशर को हाइपरटेंशन कहते हैं। आपको घबराहट होती है, आपका बीपी 120 की जगह 160, 140, 170 पहुंच जाए, तो उसे हम हाई बीपी कहते हैं। ठीक है, अब इसको ठीक करने के जो आसन है वो एक है ताड़ आसन। ताड़ आसन मतलब ऐसे हाथ फोल्ड किया ऐसे, ये ताड़ आसन। और ये शव आसन, शव की तरह लेट गए।
तो इन दोनों आसन से आपका हाइपरटेंशन ठीक होता है। ठीक है, क्लियर? आसन पहचान लोगे ना, बहुत अच्छा। चलिए अब बात कर लेते हैं अगले टॉपिक की। अब बोर्ड एग्जाम में एक बार क्वेश्चन दिया था, तो अगर ट्वेल्थ का बोर्ड में क्वेश्चन आ सकता है तो ट्वेल्थ का बोर्ड का सिलेबस जो रहता है वही तो CUET का सिलेबस रहता है। तो मैं मान सकता हूं कि अगर ये क्वेश्चन बोर्ड में आया है तो ये क्वेश्चन CUET के एग्जाम में भी आ सकता है कि लोगो दे देगा और पहचानेगा, बताओ कौन क्या है लोगो। तो अब आप ही पहचानिए ए और बी सी में ये लोगो किसका है। तो आइए वन बाय वन पहचानते हैं। तो जो पहला आप लोगो देख रहे हैं, पहला लोगो पैरालिंपिक का है, या कह लो इंटरनेशनल पैरालिंपिक कमेटी का है। पैरालिंपिक मतलब इसको तोड़ के पढ़ो, लिम्पिक वर्ड कहां से आया है? ओलंपिक से। और पैरा वर्ड कहां से आया है? पैरालाइज से। जो विकलांग लोग होते हैं, विकलांग लोगों में से भी तो कुछ विकलांग लोग स्पोर्ट्स खेलते हैं, तो उन विकलांग लोग जो स्पोर्ट्स खेलते हैं उनका जो ओलंपिक्स है वो पैरालिंपिक्स कहलाता है। यानी पैरालाइज जैसे आदमियों, मतलब इसको कहते हैं ना विकलांग, जिनको आप दिव्यांग कहते हैं, तो इंग्लिश में क्या कहते हैं? फिजिकली एबल्ड, है ना। तो ऐसे लोगों का जो ओलंपिक्स होता है ये पैरालिंपिक्स होता है और ये उसी का लोगो है। तो पहला वाला लोगो किसका है? पैरालिंपिक्स का है। ठीक है, पैरालिंपिक, इंटरनेशनल पैरालिंपिक कमेटी जो कि पैरालिंपिक्स कराती है, इसका ऑर्गेनाइजेशन मतलब ऑर्गेनाइजेशन जैसे क्रिकेट टूर्नामेंट कौन कराता है? आईसीसी। वर्ल्ड कप जैसे है तो आईसीसी कराता है, फुटबॉल का वर्ल्ड कप है तो फीफा कराता है। तो पैरालिंपिक्स कौन कराता है? इंटरनेशनल पैरालिंपिक कमेटी। हेडक्वार्टर कहाँ है? बॉन, जर्मनी में। ये सब पूछा जाता है। ठीक है, फिर ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आया था तो CUET में भी आ सकता है कि जब पहली बार पैरालिंपिक गेम्स हुए थे 1960 में, कहाँ हुए थे? 1960 रोम इटली में, तो कितनी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था? तो इसका आंसर है 23 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। तो ये दो क्वेश्चन आ सकते हैं यहां से कि पहला पैरालिंपिक कहाँ हुआ था? रोम इटली में। कितनी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था? 23 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया। फिर ये भी पूछ सकता है कि पैरालिंपिक्स का मोटो क्या होता है। ये बोर्ड एग्जाम का क्वेश्चन है, CUET में भी आ सकता है। तो इसका आंसर है spirit in motion is the logo, is the motto. Motto होता है ना स्लोगन, तो पैरालिंपिक का मोटो जो है वो है स्पिरिट इन मोशन। तो I think अब आप पहले लोगों से जुड़े सारी जानकारी आपको पता चल गई कि ये लोगो पैरालिंपिक का है, ये इसको कौन कराता है पैरालिंपिक, इंटरनेशनल पैरालिंपिक कमेटी, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जर्मनी बॉन में। पहला पैरालिंपिक गेम कहाँ हुआ था? रोम इटली में। कब हुआ था? 1960 में। कितनी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था? 23 कंट्रीज ने। और इसका मोटो क्या है? इसका मोटो है आपका क्या? Spirit in motion. अब आते हैं कि ये जो सेकंड लोगो है ये किसका है? सेकंड लोगो। तो सेकंड लोगो कुछ ऐसा है, मतलब ये ओके वाला बनाते हैं, ओके वाला बनाकर घुमा दो चक्री की तरह, तो ये लोगो बन जाएगा। तो ये लोगो किसका है, कोई बता सकता है? ये है डेफ ओलंपिक्स। डेफ मतलब बहरे लोगों का जो ओलंपिक्स होता है वो है डेफ ओलंपिक्स का लोगो। और जो अगला लोगो है जो आप देख रहे थे, ये लोगो, ये बताओ किसका है? सी, कुछ याद आया? अरे ये स्पेशल ओलंपिक्स का है, स्पेशल ओलंपिक्स का लोगो है। तो ये तीनों लोगो पूछे गए हैं। और ये भी पूछा गया था कि जो स्पेशल ओलंपिक्स हैं, स्पेशल ओलंपिक्स का मतलब जो ऐसे लोग जैसे जो मंदबुद्धि होते हैं, जिनको कोई जेनेटिक डिसऑर्डर है या जिनको आ, सोचने समझने में दिक्कत आती है, है ना, तो ऐसे लोगों का जो स्पोर्ट्स का ओलंपिक्स होता है वो होता है, उसका लोगो ये है। और इसका ये भी पूछा था कि इसकी फाउंडर कौन है, तो आइनिश कैनेडी श्रीवर ये फाउंडर है स्पेशल ओलंपिक्स का। तो ये भी क्वेश्चन आईओपी मतलब CUET एग्जाम में आ सकता है। तो मैंने हर प्रोबेबल क्वेश्चन जो पूछा जा सकता है वो मैंने बता दिया, और पूछेगा देख लेना, पक्का पूछेगा। चले आगे, चलो <clears throat> अब आता है स्पोर्ट्स एंड न्यूट्रिशन। ठीक है, स्पोर्ट्स और न्यूट्रिशन में हमको काफी चीजें पढ़नी है कि जैसे खाने में क्या कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, न्यूट्रिएंट्स, है ना। तो अगर न्यूट्रिएंट्स की बात करें तो न्यूट्रिएंट्स दो टाइप के होते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट और माइक्रो न्यूट्रिएंट। इसके एग्जाम्पल पूछे जाते हैं, एग्जाम्पल आपको याद होने चाहिए। ठीक है, डन, बात समझ में आ गई। अब न्यूट्रिएंट में मैक्रो और माइक्रो, तो मैक्रो न्यूट्रिएंट में नाम आता है किसका? एग्जाम्पल हो गए कार्बोहाइड्रेट, ज्यादा क्वांटिटी में, मैक्रो मतलब ज्यादा क्वांटिटी में जो न्यूट्रिएंट चाहिए तो वो कार्बोहाइड्रेट है, फिर प्रोटीन है, फैट है या लिपिड कह लो। और माइक्रो मतलब जो कम क्वांटिटी में चाहिए, तो कम क्वांटिटी में क्या चाहिए? विटामिन हो गया, मिनरल हो गया। ठीक है, तो माइक्रो न्यूट्रिएंट में ये तीन आते हैं, अब तीनों के बारे में पढ़ना है। तो कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट का मतलब ही कि कार्बन और हाइड्रोजन से बने हुए, तो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बने जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं वही कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। जैसे ग्लूकोज, ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या है? C six H twelve O six. तो कार्बन भी है, हाइड्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है, और ये कार्बन का कंपाउंड है तो ऑर्गेनिक कंपाउंड हुआ। तो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से बने ऑर्गेनिक कंपाउंड कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं। ठीक है, मेजर सोर्स ऑफ एनर्जी, हमारा एनर्जी का जो मेजर सोर्स है वो यही है। मतलब अगर हमें 100 किलो कैलोरी एनर्जी चाहिए तो 100 किलो कैलोरी एनर्जी में से ज्यादा डिमांड कौन पूरी करेगा? तो मान लो 80 में से 70 किलो कैलोरी तो कार्बोहाइड्रेट से मिलेगी।
है ना। तो एक ग्राम, ये भी याद रखना है, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट कितनी एनर्जी प्रोड्यूस करता है? चार किलो कैलोरी। पर ग्राम में कितना कार्बोहाइड्रेट कितनी एनर्जी प्रोड्यूस करता है? Per gram carbohydrate produce four kilo calorie of energy. फिर बात आती है प्रोटीन्स की। प्रोटीन हमारी बॉडी बिल्डिंग फूड है। प्रोटीन से एनर्जी कम मिलता है, बॉडी को बिल्ड करने के लिए सेल्स सेल्स को डिवीजन करना है, सेल की ग्रोथ, हमारी मसल्स की ग्रोथ करनी है, तो ये जो बॉडी बिल्डिंग फूड है वो प्रोटीन है। प्रोटीन में कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के अलावा एक चीज और होता है जो इसे स्पेशल बनाता है, वो है नाइट्रोजन, ठीक है। और प्रोटीन बहुत सारे एमिनो एसिड से मिलके बना होता है और एमिनो एसिड में ही यही नाइट्रोजन एमिनो एसिड में ही पाया जाता है, ठीक है। और टोटल हमारे बॉडी में ट्वेंटी एमिनो एसिड्स होते हैं, ठीक है। फिर आता है फैट, ये भी मैक्रोन्यूट्रिएंट है। फैट यानी लिपिड, घी, बटर, ये सब फैट के एग्जाम्पल है। अब एक ग्राम फैट से नाइन किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है, नाइन किलो कैलोरी एनर्जी एक ग्राम फैट से मिलती है। तो आप क्या देख रहे हो, कार्बोहाइड्रेट से एक ग्राम में चार किलो कैलोरी और फैट में एक ग्राम से नौ किलो कैलोरी। तो ज्यादा एनर्जी कौन दे रहा है? फैट। तो हम फैट ज्यादा क्यों नहीं खाते? क्योंकि फैट पचाना भी तो मुश्किल है। खा तो लेंगे, खा तो लेंगे लेकिन पचा नहीं पाएंगे। और कार्बोहाइड्रेट में क्या है कि आप ज्यादा भी खा लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, पचे जाएगा। इसीलिए एनर्जी की जो डिमांड है वो हम ज्यादातर कार्बोहाइड्रेट खा के पूरी करते हैं और फैट कम खाते हैं, क्योंकि फैट ज्यादा खा लेंगे। अगर आप अगर आप आज के पुराने जमाने में तो लोग एक एक कटोरी घी खा लेते थे। अब मैं आपसे चैलेंज कर रहा हूं, अगर एक कटोरी एक कटोरी घी पी लो, चैलेंज है, पेट खराब हो जाएगा, पचा ही नहीं पाओगे। क्यों? उतनी फिजिकल एक्टिविटी आप नहीं कर रहे। तो यानी कि एनर्जी को चाहिए तो केवल फैट खा लें तो काम चल जाएगा, ऐसा नहीं है, कार्बोहाइड्रेट खाना ही पड़ेगा। लेकिन यह भी ध्यान रखना है कि फैट से ज्यादा एनर्जी मिलती है। फैट्स किसके मिलके बने होते हैं? फैट मिलके बने होते हैं फैटी एसिड और ग्लिसरॉल से, ठीक है। फैटी एसिड आपका सैचुरेटेड भी हो सकता है, अनसैचुरेटेड भी हो सकता है। अनसैचुरेटेड में भी नाम आता है मूफा और पूफा का, mono unsaturated fatty acid, poly unsaturated fatty acid, ठीक है। फिर आता है माइक्रोन्यूट्रिएंट। माइक्रोन्यूट्रिएंट में विटामिन आए। विटामिन को दो कैटेगरी में बांटा गया है, वाटर सॉल्युबल विटामिन, ठीक है, और फैट सॉल्युबल विटामिन। तो विटामिन बी एंड सी जो हैं, बी में भी B one, B two, B three ऐसे बहुत सारी कैटेगरी है। तो बी सीरीज के जितने विटामिन है और सी, ये वाटर सॉल्युबल है।
और जो फैट सॉल्युबल विटामिन है वो है ये कीड़ा, विटामिन के ई डी ए, कीड़ा। तो याद ऐसे रखना है, कीड़ा K E D A fat soluble है, बचे हुए बी सी वाटर सॉल्युबल है। याद रहेगा ना? हाँ सर याद रहेगा। तो वाटर सॉल्युबल में बी ओ सी, बी में B one, B two, B three, और सबका नाम भी पूछ सकता है। बी वन का नाम थायमीन है, बी टू का राइबोफ्लेविन, बी थ्री का नाइसिन है, साइनोकोबालामिन बी ट्वेल्व का है, एस्कॉर्बिक एसिड सी का है, ठीक है, विटामिन बी सिक्स पायरोडॉक्सिन है। तो विटामिन बी के सीरीज के सारे और विटामिन सी ये वाटर सॉल्युबल है, और फैट सॉल्युबल में कीड़ा के ई डी ए, ठीक है, क्लियर। फिर आते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में मिनरल्स भी आते हैं। मिनरल्स में अगेन कुछ मिनरल्स हम ज्यादा खाते हैं उन्हें मैक्रो कहते हैं, और जो कम मिनरल्स खाते हैं वो माइक्रो है, ठीक है। तो मैक्रो में आपका सोडियम है, क्लोराइड है, पोटेशियम है, कैल्शियम है, फास्फोरस, मैग्नीशियम, सल्फर, ये हम ज्यादा क्वांटिटी में मिनरल खाते हैं। तो मिनरल अपने आप में माइक्रो न्यूट्रिएंट है, लेकिन मिनरल में जो मिनरल ज्यादा खाते हैं वो मैक्रो मिनरल हुए, जैसे ये, और जो मिनरल हम कम खाते हैं वो माइक्रो मिनरल, जैसे आयरन, जिंक है, आयोडीन है, फ्लोराइड है, मैग्नीज है, मॉलिब्डेनम है, क्रोमियम है, ये कम खाते हैं, इनको कम जरूरत पड़ती है, ठीक है। चलिए अब आता है बैलेंस डाइट। बैलेंस डाइट से क्वेश्चन आ सकता है। तो एनर्जी गिविंग फूड कौन सा है? तो एनर्जी गिविंग फूड में पहले आप हमने फूड को तीन कैटेगरी में डाल, डाल दिया। तो एनर्जी गिविंग फूड में कौन कौन आएगा? तो आपको पता है एनर्जी दो चीजों से ज्यादा मिलती है, एक कार्बोहाइड्रेट है और दूसरा है फैट। तो ये दोनों एनर्जी गिविंग फूड है। बॉडी बिल्डिंग फूड में प्रोटीन आते हैं और प्रोटेक्टिव और रेगुलेटरी फूड में आते हैं आपके विटामिन और मिनरल्स, विटामिन एंड मिनरल्स, ठीक है। तो हमारे बैलेंस डाइट में कार्बोहाइड्रेट भी होना चाहिए, फैट भी होना चाहिए, प्रोटीन भी होना चाहिए, विटामिन मिनरल्स भी होना चाहिए, ताकि हमारे एनर्जी भी मिले, बॉडी की ग्रोथ भी हो और बीमारियों से भी बचे रहें। क्योंकि विटामिन खाने पर हमको क्या, विटामिन से हम बीमारी से बचे रहते हैं। डन। तो ये है बैलेंस डाइट, ठीक है। अब आता है आपका next, test and measurement in sports. Done. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस पे क्वेश्चन आएगा और क्या आएगा वो भी बता देता हूं। सबसे पहले मोटर फिटनेस टेस्ट, ठीक है। तो testing motor fitness consist measuring all components of motor fitness. तो मोटर फिटनेस के कंपोनेंट, मोटर फिटनेस का मतलब कि आप कितने एजाइल हैं। एजाइल मतलब अगर मैं आपसे कहूं कि एक मीटर दौड़ो वापस से मुड़कर, फिर तीन मीटर दौड़ो वापस से मुड़कर चार मीटर दौड़ो, तो आपकी एजिलिटी, कितना तेज भाग सकते हो वो, आपकी बॉडी की कोऑर्डिनेशन, आपके बॉडी का बैलेंस, बॉडी की स्पीड, आपका रिएक्शन टाइम, ये सारी चीजें आपकी मोटर फिटनेस का पार्ट है। तो motor fitness test provides to a student a score regarding the level of fitness, effectiveness of any training program and present status, thereby motivating her him to do better. यानी कि मोटर फिटनेस से अगर आप इस टेस्ट को पास करते हो, अच्छा स्कोर करते हो, इसका मतलब आप, आप एजाइल हो, आपकी बॉडी का बैलेंस अच्छा है, आपका रिएक्शन टाइम अच्छा है, आपकी बॉडी की स्पीड अच्छी है, ये सब इससे पता चलता है। अब इस मोटर फिटनेस टेस्ट में कौन-कौन से टेस्ट है, तो ये सारे टेस्ट हैं, है ना। इन सारे टेस्ट से आपको पता चलता है कि आप कितने एजाइल, स्पीड, बैलेंस वाले हो। बात समझ में आ गई। अब इन्हीं टेस्ट को बारी बारी से पढ़ना है, ठीक है। तो इसमें क्या क्या है ध्यान से देख लो। मोटर फिटनेस टेस्ट में आपका स्टैंडिंग ब्रॉड जंप है, शटल रन है, सिट एंड रीच टेस्ट है, 600 मीटर रन वॉक है, पार्शियल कर्ल अप है, मॉडिफाइड पुशअप है, ठीक है। तो अब आइए इसको देखते हैं। पहला है 50 metre standing start, boys and girls. तो इसका पर्पस क्या है, तो अगर आप ये टेस्ट करते हैं तो इससे रनिंग स्पीड और एक्सेलरेशन स्टूडेंट का पता चलता है। ये पर्पस ही आपके CUET एग्जाम में पूछा जाएगा, है ना, कि what is the purpose of 50 metre standing start. चार ऑप्शन दे देगा, तो आंसर क्या है, बॉडी की स्पीड या एक्सेलरेशन पता करना, यही इस टेस्ट का क्या है, पर्पस है। There will be a distance of 50 metre between two straight line, starting line and finish line. तो यहाँ 50 मीटर नाम क्यों पड़ा है, क्योंकि स्टार्टिंग और फिनिश लाइन के बीच में 50 मीटर का क्या होगा, डिस्टेंस होगा, और वही आपको दौड़ के जाना है, ठीक है। फिर आता है आपका 1600 मीटर रन एंड वॉक। इसका पर्पस क्या है, तो इसका पर्पस है स्टूडेंट का एंड्योरेंस चेक करना। देखो हर टेस्ट का पर्पस अलग है और ये पर्पस ही पूछे जाते हैं। तो 600 मीटर रन एंड वॉक का जो पर्पस है वो स्टूडेंट का या किसी एथलीट का एंड्योरेंस को चेक करना है, डिटरमाइन करना है, ठीक है, क्लियर। फिर आता है आपका सिट एंड रीच टेस्ट। ये सारे टेस्ट याद रखना मोटर फिटनेस टेस्ट का हिस्सा है। सिट एंड रीच नाम से लग रहा है बैठो और आगे झुककर रीच करो, ठीक है। तो सिट एंड रीच टेस्ट का जो पर्पस है वो ट्रंक एरिया की फ्लेक्सिबिलिटी पता करना। ट्रंक एरिया मतलब ये वाली जो एरिया है, ठीक है, इसकी फ्लेक्सिबिलिटी पता करना, ये आपका सिट एंड रीच टेस्ट का पर्पस है, ठीक है। और यहां यह भी पूछा जाता है कि जब आप इसको बिना झटका दिए जब आप ऊपर ऐसे स्ट्रेच करोगे तो आपको स्ट्रेच पोजीशन में कितने समय तक रहना है। तो याद रखना सिट एंड रीच टेस्ट में आपको स्ट्रेच वाली पोजीशन में दो सेकंड तक मेंटेन करना है, The student should stretch forward slowly, reaching as far as possible with both hands without a jerk and should hold the maximum stretch position for दो सेकेंड। यानी बैठकर अपने हाथों को आगे स्ट्रेच करना है और मैक्सिमम स्ट्रेचिंग पर आपको दो सेकेंड तक रुकना है। यही है सिट एंड रीच टेस्ट। इससे आपकी ट्रंक एरिया की फ्लेक्सिबिलिटी पता चलेगी, क्योंकि जितनी बॉडी आपकी फ्लेक्सिबल होगी उतना आगे तक झुकोगे ना। तो यहां से ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन आपका बन सकता है CUET एग्जाम में। तो ये पूछा जा सकता है कितने कितने सेकंड तक होल्ड करना होता है, दो सेकंड तक। फिर आता है आपका पार्शियल कर्ल अप। तो पार्शियल कर्ल अप में इस तरीके से दो पैरेलल लाइंस होती हैं, पैर यहां रख देते हैं, हाथों को यहां तक रखा जाता है, ठीक है। और इससे एब्डोमिनल स्ट्रेंथ और एंडोरेंस का पता लगता है। तो ये जो एब्डोमिनल एरिया है इसमें कितनी ताकत है, स्ट्रेंथ है, इसका पता आपको पार्शियल कर्ल अप से पता चलता है। अब ये जो दो पैरेलल लाइन है इनके बीच का जो गैप होता है वो कितना होता है, छह इंच का होता है। ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए फिर आता है pushup and modified pushup for girls. Boys के लिए पुशअप और गर्ल्स के लिए मॉडिफाइड पुशअप। इसका पर्पस क्या है, अपर बॉडी की एंड्योरेंस को, स्ट्रेंथ को चेक करना, क्योंकि जब आप पुशअप मारोगे तो आपके कंधे वंधे कितने मजबूत हैं, यानी आपका अपर बॉडी, सीना, कंधा कितना मजबूत है ये पता चलेगा। तो इसको चेक करने के लिए ये पुशअप है और गर्ल्स के लिए मॉडिफाइड पुशअप। फिर आता है standing broad jump. Standing broad jump में आप एक स्टार्टिंग लाइन या टेक ऑफ लाइन से खड़े खड़े जंप करते हो और इससे आपकी पैरों की एक्सप्लोसिव लेग स्ट्रेंथ का पता लगता है। बात समझ में आ गई? To determine the explosive leg strength of a student, standing broad jump is performed. तो ये भी टेस्ट ग्रॉस मोटर टेस्ट का हिस्सा है। तो अभी तक हम जितने टेस्ट पढ़ रहे थे सब ग्रॉस मोटर टेस्ट का हिस्सा थे और सबका अलग अलग पर्पस था। सिट एंड रीच का पर्पस अलग था, है ना, 600 मीटर रन एंड वॉक का पर्पस अलग था, स्टैंडिंग ब्रॉड जंप का पर्पस अलग था, ठीक है। तो इसका पर्पस है एक्सप्लोसिव लेग स्ट्रेंथ को पता लगाना। क्लियर? अब यहां एक ध्यान रखना है कि भाई आप जंप करोगे तो कितना जंप करोगे। आप हो सकता है यहां तक जंप किए, आप हो सकता है यहां तक जंप करो, आप हो सकता है यहां तक जंप करो। तो ये जो डिस्टेंस है वो कहां से कहां तक मेजर होगी? तो distance will be measure from the back of the heel. आपका ये जो जब जंप करने के बाद जंप करने के बाद जब आप लैंड करोगे तो आपके हील का जो बैक है वहां से लेकर टेक ऑफ लाइन के बीच का डिस्टेंस मेजर होगा।
तो आपके हील का टो से मेजर नहीं होगा, ध्यान रखना, from the back of the heel. यानी आपका मान लेते हैं कि आपने इस लाइन से जंप किया और यहां आपका पैर पड़ा, तो पैर का जो पिछला हिस्सा है यहां से यहां तक की डिस्टेंस मेजर होगी, अंगूठे तक की डिस्टेंस मेजर नहीं होगी। तो यही है from the back of the line, back of the heel to the take off line. ये भी क्वेश्चन आ सकता है। चलो फिर आता है shuttle run. Shuttle run four into ten metre, यानी आपको टोटल दस मीटर चार बार दौड़ना है, यानी चालीस मीटर। कैसे दौड़ना है देखो, स्टार्टिंग लाइन फिनिश लाइन, दस मीटर गए, छूकर भागा, फिर दस मीटर आए, फिर गए, फिर आए, तो दस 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 खत्म। तो कितना, चार राउंड, चालीस मीटर हुआ, ठीक है। और यहां एक वुडन ब्लॉक्स रखा रहता है, उस वुडन ब्लॉक का जो साइज है वो two into two into four inch का होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ एक वुडन ब्लॉक होता है और ये काम आपको कम से कम समय में करना होता है, यानी कोई टाइमर लेके बैठेगा, कहेगा गो, तो जितना हो सके, जितनी तेजी से हो सके दौड़ के जाओ, लाइन वुडन बॉक्स को छुओ, वापस आओ, फिर वापस जाओ और फिर वापस आकर यहाँ खत्म कर दो। तो आपका दस दस मीटर कितने बार, चार बार, फिर टाइम स्टॉप हो जाएगा। अब जो जितने कम टाइम में करेगा उसको क्या पता चलेगा, तो इस टेस्ट का पर्पज है आपकी एजिलिटी को चेक करना, agility and speed of a student, ठीक है, समझ में आया, to determine the agility and speed of a student. तो शटल रन का पर्पज होता है एजिलिटी और स्पीड पता लगाना, और इसमें जो वुडन बॉक्स होता है उसका साइज इंच में दे रखा है, ठीक है। और एक एक हमने इंच में और पढ़ा था, याद करो क्या, कि पार्शियल कर्ल अप में दो लाइनों के बीच का जो गैप होता है, two parallel lines are six inches apart, तो ये भी ध्यान रखना है। यही सब क्वेश्चन बनते हैं। डन। अब अभी तक ग्रॉस मोटर था, अब हमको बैरो मोटर एबिलिटी टेस्ट पढ़ने हैं। तो बैरो मोटर एबिलिटी टेस्ट में आपके ये तीन टेस्ट आते हैं, standing broad jump, zigzag run और मेडिसिन बॉल पुट। अब देखो ध्यान रखना है, इन तीनों के अलावा जो भी टेस्ट है वो ग्रॉस मोटर टेस्ट का हिस्सा है, वो बैरो मोटर एबिलिटी टेस्ट का पार्ट नहीं है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि बैरो मोटर एबिलिटी टेस्ट में केवल ये तीन ही टेस्ट आते हैं, standing broad jump, zigzag run और मेडिसिन बॉल पुट, ये तीन ही टेस्ट आते हैं सिर्फ। तो स्टैंडिंग ब्रॉड जंप आइए देख लेते हैं। स्टैंडिंग ब्रॉड जंप में क्या करना है, इसका पर्पस क्या है, अभी हमने पढ़ा था, एक्सप्लोसिव लेग स्ट्रेंथ का पता लगाना, ठीक है।
जिगजैग रन, इसका पर्पज है एजिलिटी और स्पीड का पता लगाना, जो कि शटल रन से भी पता लगता है। हाँ, और medicine ball put, medicine ball put में आपके स्ट्रेंथ, पावर, एजिलिटी सब कुछ पता लगती है। आपकी बॉडी की strength, power, coordination, speed, balance सब कुछ पता करते हैं। और इसमें एक क्वेश्चन आता है कि ये जो मेडिसिन बॉल है, ये जो बॉल है, है ना, जिसको थ्रो करना है, इसका वेट मास कितना होना चाहिए। तो बॉयज के लिए जो बॉल है उसका वजन तीन केजी और गर्ल्स के लिए जो बॉल है उसका वन केजी मास होना चाहिए। ठीक है, समझ में आई बात? तो to throw the medicine ball as far as possible, तो वही शॉर्ट पुट की तरह बॉल लिया, उसको गोला फेंक प्रतियोगिता होती है ना, यही है। तो ये मेडिसिन बॉल पुट है। तो यहाँ ये वेट पूछे जाता है, very important. Medicine ball put में बॉल का वेट पूछा जा सकता है आपके CUET एग्जाम में। बॉयज के लिए थ्री केजी, गर्ल्स के लिए वन केजी। ठीक है, चलिए फिर आपका आता है हार्वर्ड स्टेप टेस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है। हार्वर्ड स्टेप टेस्ट को किसने डेवलप किया था, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, पिछले साल CUET में भी आया था। ब्रोआ ने 1943 में, ब्रोआ में, ब्रोआ ने, ये इंसान का नाम है, तो Broa in 1943 developed Harvard step test. तो नाम इसका हार्वर्ड क्यों पड़ा? क्योंकि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के जो कॉलेज में स्टूडेंट थे, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट थे, उन्हीं पर ये टेस्ट परफॉर्म किया गया था। ठीक है, और इसका पर्पस क्या था? This test was originally designed for young man of college age. College जाने वाले जो यंग मैन हैं, वुमेन्स हैं, उनके का फिजिकल फिटनेस चेक करने के लिए और उनका एबिलिटी चेक करने के लिए कि वो थकान से, वर्क से कितना जल्दी रिकवर करते हैं, इसके लिए टेस्ट बना था हार्वर्ड स्टेप टेस्ट। ठीक है, तो इसका पर्पस क्या है? एरोबिक फिटनेस को चेक करना। ठीक है, इसमें क्या करना होता है? इसमें इस वुडन ब्लॉक्स पे चढ़ना होता है, उतरना होता है, चढ़ना होता है, उतरना होता है। ठीक है, और ये लगातार बिना किसी ब्रेक के कब तक करना होता है? पांच मिनट तक। ठीक है, इसमें जो वुडन बॉक्स है इसकी हाइट पूछी जा सकती है। हाइट कितनी होती है? Twenty inch at the rate of thirty steps per minute for five minute. यानी कि एक मिनट में आपको तीस स्टेप करने हैं और ये ऐसा पांच मिनट तक लगातार करना है। और after the completion of test, student sit down and tester takes the heart beat between one to one and half minute. यानी आप एक मिनट में तीस बार ऊपर नीचे चढ़े और ऐसा पांच मिनट कर रहे हो, पांच मिनट के बाद आपकी हार्ट बीट नापी जाएगी। ठीक है, किसके कितने टाइम के बीच में? एक से डेढ़ मिनट के बीच में।
और इससे आपका एरोबिक फिटनेस चेक होता है। एरोबिक फिटनेस का मतलब आप ऑक्सीजन को कितना बढ़िया से यूटिलाइज कर पा रहे हो, ठीक है। तो यहाँ बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। एक क्वेश्चन ये है, एक क्वेश्चन ये है कि जो बॉक्स की हाइट है वो कितनी होनी चाहिए। तो ये जो वुडन बॉक्स है इसकी हाइट कितनी होनी चाहिए, 20 इंच होनी चाहिए मेरे बच्चा, 20 इंच इन हाइट। ये टेस्ट कितने समय तक चलता है, 5 मिनट चलता है। और हर मिनट में कितने स्टेप, 30 स्टेप कंप्लीट करने होते हैं। और इस टेस्ट को खत्म हो जाने के बाद हार्ट बीट जो मेजर की जाती है वो कब से कब तक मेजर की जाती है, तो टेस्ट खत्म होने के 1 से 1.5 मिनट के बीच में आपकी हार्ट बीट मेजर होती है। जैसे मान लीजिए कि 10:30 पे ये टेस्ट खत्म हुआ, तो इससे 1 मिनट बाद मतलब 10:31 है ना, और 10:31 से लेकर आपका ये 10:31 से लेकर अगले 1 से 1.5 मिनट, तो 1 से लेकर 1.5 मिनट के बीच, तो 1 से 1.5 मिनट के बीच में 30 सेकंड का विंडो आया, तो उस 30 सेकंड में आपकी ये हार्ट बीट मेजर होगी। बात समझ में आ गई? तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब इसमें आपका एक फिटनेस इंडेक्स स्कोर कैलकुलेट होता है, ड्यूरेशन ऑफ एक्सरसाइज। अब ये स्कोर कैलकुलेट करने को डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि calculate the fitness index score, तो ये फॉर्मूला अप्लाई करना, सीधे आंसर आ जाएगा। Duration of the exercise in second into 100 upon, अब आपका जो पल्स काउंट था, ये जो हार्वर्ड स्टेप टेस्ट है ना, इसी टेस्ट से आपका स्कोर चेक होता है, उसे कहते हैं फिटनेस इंडेक्स स्कोर। तो ये जो फिटनेस इंडेक्स स्कोर है ये हार्वर्ड स्टेप टेस्ट का ही हिस्सा है कि जब आप वुडन ब्लॉक पे चढ़े उतरे चढ़े उतरे, टेस्ट खत्म हो गया, तो इससे एक डेढ़ एक से डेढ़ मिनट के बीच में आपका हार्ट बीट मेजर किया गया, तो जो वो हार्ट बीट मेजर किया गया वो वैल्यू ये हो गई, duration of the exercise in second वो पता चल गया, into hundred upon five point five into ये करेंगे, आपका फिटनेस इंडेक्स स्कोर आ जाएगा। तो ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। तो ये हार्वर्ड स्टेप टेस्ट का ही हिस्सा है। तो अगर आपका स्कोर अप टू 49 आता है तो पुअर, 50 टू 80 आता है तो एवरेज, और 81 या उससे ज्यादा आता है तो गुड। तो हार्वर्ड स्टेप टेस्ट में जो हमने एरोबिक फिटनेस है ना, ये फिटनेस के लिए पहले आपका स्कोर चेक होगा और स्कोर के लिए आपकी हार्ट बीट ली जाएगी और उसको इस फॉर्मूले में रखा जाएगा, duration of exercise in second ये रखा जाएगा, और फिर आपका फिटनेस इंडेक्स स्कोर के बेसिस पे आपको ग्रेड मिलेंगे कि आपका एरोबिक फिटनेस पुअर है, एवरेज है कि गुड है, ठीक है। फिर आता है next Rockport one mile walk test. One mile मतलब 1.6 किलोमीटर। तो इसका मतलब यह है कि इसका पर्पस है VO2 maximum को, VO2 maximum को एस्टिमेट करना, ठीक है। अब VO2 maximum क्या होता है? The maximum rate of oxygen used by heart, lungs and muscles during the exercise is known to measure aerobic capacity of an individual. VO2 को ही एरोबिक कैपेसिटी कहते हैं, यानी कि हमारा जो हार्ट है या लंग्स है या मसल्स है, जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो ये मैक्सिमम कितना ज्यादा ऑक्सीजन को यूज कर पा रहा है, उसका जो रेट है, rate of maximum oxygen consumption, maximum rate of oxygen used, यानी ऑक्सीजन को कितना अधिक से अधिक यूज कर पा रहे हैं हमारा हार्ट का, हमारा हार्ट, हमारा लेग, हमारा मसल्स, कब? जब हम एक्सरसाइज कर रहे हैं, इसी को कहते हैं VO2 maximum. और इसकी यूनिट पूछी जा सकती है, इसकी यूनिट क्या होती है? मिलीलीटर पर केजी पर मिनट। और ये कैसे चेक होगा? ये VO2 maximum estimate करने के लिए आपको ये रॉकपोर्ट वन माइल टेस्ट करना पड़ेगा। तब आपको एक माइल वॉक करना पड़ेगा और एक माइल वॉक करने के बाद आपका जो VO2 आएगा उससे पता चल जाएगा कि आपका VO2 maximum कितना है, ठीक है। ये बहुत, ये और ये क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। फिर आता है आपका Rikli and Jones senior citizen fitness test. ये अलग है, ये बूढ़े लोगों के लिए बना है। Rikli and Jones senior citizen fitness test ये अलग है और इसमें इतने सारे टेस्ट आते हैं बूढ़ों के लिए। अब अब ये इसको वन बाय वन देख लेते हैं। तो ये आपका क्या है, चेयर पे बैठ के thirty second chair stand test, chair पे बैठकर खड़े होना फिर बैठना, है ना, तीस सेकेंड तक ये करना है। तो इससे क्या पता है, पैरों में ताकत चाहिए तभी तो खड़े हो गए, तो इसका मतलब लोअर बॉडी की जो स्ट्रेंथ है वो पता चलती है। तो पहली बात ये समझ जाओ बच्चा कि जो रिकली और जोन्स टेस्ट था वो सीनियर सिटीजन के लिए बना था और इस टेस्ट में बहुत सारे टेस्ट आते हैं और उन्हीं सारे टेस्ट को हम वन बाय वन पढ़ रहे हैं। तो पहला हमने क्या पढ़ा है, thirty second chair stand test. इसका पर्पस क्या है, लोअर बॉडी की स्ट्रेंथ को चेक करना। फिर आता है आर्म कर्ल टेस्ट। तो बूढ़े लोगों को डंबल दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि इसको उठाइए। तो जब आप ऐसे ऐसे बूढ़े लोग ऐसे उठाएंगे तो इसका अपर बॉडी जो स्ट्रेंथ है, आपके ऊपर की बॉडी का जो स्ट्रेंथ है वो पता चलेगा, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव क्या होता है, तीस सेकंड में आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम टाइम ये डंबल उठाना है। डंबल का वजन आठ पाउंड होता है किसके लिए, मेन के लिए, और पांच पाउंड होता है वुमेन के लिए। ये भी ध्यान रखना, इस पे क्वेश्चन आता है।
तो आर्म कर्ल टेस्ट से अपर बॉडी की स्ट्रेंथ पता लगती है सीनियर सिटीजन की, और ये टेस्ट 30 सेकंड में करना होता है और मैक्सिमम टाइम जितने बार आप डंबल को कर्ल कर सको, हाथ उठा सको, है ना, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, तो 30 सेकंड में मैक्सिमम टाइम करना होता है। डंबल का वजन मेन के लिए 8 पाउंड और वुमेन के लिए 5 पाउंड होता है। Next, chair sit and reach test. तो सिट एंड रीच करके, यानी कि अब देखो ये डायग्राम फोटो देखकर भी पूछा जाता है, तो आपको फोटो देखकर भी पूछा जा सकता है कि बताओ ये कौन सा टेस्ट है, ये कौन सा टेस्ट है, ये कौन सा टेस्ट है। ये देख, फोटो देखकर समझ में आ गया, अच्छा चेयर पे बैठे थे खड़े हो गए, यानी चेयर स्टैंड टेस्ट, चेयर पे स्टैंड हो गए, ठीक है। ये क्या है, आर्म को कर्ल कर रहे हैं, तो आर्म कर्ल टेस्ट। और अगर ऐसी फोटो दिखी, अच्छा चेयर पे बैठकर सिट करके रीच कर रहे हैं, अपने उंगलियों से अपने पैरों के अंगूठों को छू रहे हैं, तो रीच करना पड़ रहा है, तो ये आपका chair sit and reach test है। इससे क्या पता लगता है, लोअर बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी, क्या लोअर बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी पता चलती है। क्लियर। अब इसमें जो ये मेजरमेंट है वो कहां से कहां लिया जाता है, between the extended long finger and the tip of the toe. जो टो की टिप है और जो एक्सटेंडेड फिंगर का जो हिस्सा है उसके बीच का मेजरमेंट लिया जाता है। तो इससे पता चलता है आपकी बॉडी, लोअर बॉडी का हिस्सा कितना फ्लेक्सिबल है बूढ़े लोगों का, क्योंकि ये सारे टेस्ट सीनियर सिटीजन के लिए। नेक्स्ट है आपका बैक स्ट्रेच टेस्ट ना। बैक स्ट्रेच टेस्ट का मतलब ये है कि ये अपर बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी, देखो लोअर बॉडी की स्ट्रेंथ, अपर बॉडी की स्ट्रेंथ, लोअर बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी, अपर बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी, और इन सभी को चेक करने के लिए अलग अलग टेस्ट हमने पढ़े। जैसे ये क्या था, लोअर बॉडी की स्ट्रेंथ के लिए पार्शियल आर्म कर्ल टेस्ट था, अपर बॉडी की स्ट्रेंथ के लिए। Chair sit and reach test lower body की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, और back stretch test upper body की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए बैक स्ट्रेच टेस्ट होता है। ठीक है, इसमें अपने हाथ और ऐसे मोड़कर इसको छूना होता है। बात समझ में आ गई? तो पता चल जाता है कि कितनी आपकी फ्लेक्सिबिलिटी है अपर बॉडी की। फिर आता है 8 फुट अप एंड गो, 8 फुट तक आइए और वापस जाइए। तो determine the physical mobility, power, speed of the senior citizen. तो सीनियर सिटीजन की बॉडी कितनी स्पीड अप है, कितनी एजाइल है, कितना उसमें बैलेंस है, इसको इसको चेक करने के लिए 8 फुट अप एंड गो करना होता है। तो to stand and walk 16 feet, आठ आगे आना, आठ वापस जाना, तो आठ आठ सोलह फीट हो गए, ठीक है। और बिना दौड़े आपको ऐसे आना है और वापस जाना है और वापस जाकर बैठ जाना है। To stand and walk sixteen feet and sit back as fast as possible without running. जितना जल्दी हो सके आठ मिनट आगे, आठ फुट आगे आकर आठ फुट जाइए वापस और चेयर पे बैठ जाइए, लेकिन दौड़ना नहीं है। हाँ, तेज चल सकते हैं, तो जितना तेजी से चल सकते हैं तेजी से चलिए। जितना कम समय में आप ये सोलह फुट कवर करेंगे उतना ज़्यादा आप एजाइल हैं, आपकी बॉडी का बैलेंस है, आपके अंदर पावर है, ठीक है। तो ये eight foot up and go. अब ये है आपका six minute walk test to determine the aerobic endurance. ये सारी चीजें आपको याद है और ये मैं कई बार आपको पढ़ना पड़ेगा, क्वेश्चन लगाना पड़ेगा तब याद रहेगा, ठीक है। To walk maximum distance in six minute. तो सिक्स मिनट वॉक का मतलब यह है कि आपको छह मिनट में आपको मैक्सिमम चक्कर लगाने हैं। कोई हो सकता है कि केवल एक ही राउंड मारे, कोई सीनियर सिटीजन छह मिनट में दो चक्कर लगा सकता है। तो to walk maximum distance in six minute, इससे एरोबिक एंडोरेंस का पता लगता है और यही होता है सिक्स मिनट वॉक टेस्ट। फिर आता है टू मिनट स्टेप टेस्ट। इसका पर्पस भी है एरोबिक एंडोरेंस को चेक करना। तो टू मिनट स्टेप टेस्ट में क्या होता है बताइए? आपको ये देखा जाता है कि आप दो मिनट में कितने स्टेप कवर कर सकते हो। To count maximum number of step. तो आपको पैर ऊपर रखना है, फिर नीचे उतारना है, फिर ऊपर रखना है, फिर नीचे उतारना है। क्लियर? डन, समझ में आ गया? तो ये आपका एरोबिक एंडोरेंस को चेक करने के लिए होता है। फिर आता है physiology and injuries and sports. तो फिजिकल फिटनेस के बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं, स्ट्रेंथ, एंडोरेंस, स्पीड, फ्लेक्सिबिलिटी, और सबको इंप्रूव करने के अलग अलग तरीके होते हैं। स्ट्रेंथ को इंप्रूव करने का अलग तरीका, एंडोरेंस को इंप्रूव करने के अलग तरीके, स्पीड को इंप्रूव करने का अलग तरीका, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने का अलग तरीका। तो ये सारे कंपोनेंट है फिजिकली फिट होने के। तो अगर फिजिकल फिटनेस, अगर हम कहें कि एक आदमी फिजिकली फिट है बच्चों, तो फिजिकली फिट होने का मतलब कि उसके बॉडी में स्ट्रेंथ भी है, उसके बॉडी में एंडोरेंस भी है, उसके बॉडी में स्पीड भी है, उसकी बॉडी फ्लेक्सिबल मतलब फ्लेक्सिबल भी है। ये सारी चीजें मिलकर एक फिजिकल फिटनेस अच्छी बनती है। अब इसमें कुछ चीजें खराब होंगी, कुछ चीजें अच्छी होंगी। या अगर आप बहुत अच्छे हो तो आपकी ये चारों चीजें क्या होंगी, बहुत अच्छी होंगी। तो फिजिकल फिटनेस के ये चार पैरामीटर है, समझ लो। अगर मैं कोई कोई अच्छा इंसान है तो अच्छा इंसान कैसे बनेगा? तो वो अच्छा बिहेवियर रखता होगा, लोगों से हंस के बातचीत करता होगा, हेल्पिंग नेचर का होगा, है ना, लोगों को मदद करता होगा। तो ये सारी चीज़ों से पता चला ना वो अच्छा इंसान है। तो उसी तरह को अगर मैं कहूँ कि कोई फिजिकली फिट है, कैसे पता चलेगा? तो अगर किसी की स्ट्रेंथ अच्छी है, किसी में एंडोरेंस अच्छा है, किसी में स्पीड अच्छा है, बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी है, तो ये चारों कंपोनेंट मिलकर एक फिजिकली फिटनेस आदमी को बनाते हैं।
ठीक है। अब physiological factor determining the component of physical fitness. Physical fitness के जो कंपोनेंट है उसको डिटरमाइन करने वाले फिजियोलॉजिकल फैक्टर कौन कौन से हैं? तो फिजियोलॉजिकल फैक्टर जो हैं उसमें तीन फैक्टर आते हैं। स्केलेटल मसल कैसा है आपका, एनर्जी प्रोडक्शन फैक्टर और कार्डियो रेस्पिरेटरी फैक्टर। अब यहाँ ये जो तीन फैक्टर हैं ये फिजियोलॉजिकल फैक्टर है, पूछे जा सकते हैं। अब इसमें ये जो पहला है जो स्केलेटल मसल फैक्टर है, ठीक है, इसमें क्वेश्चन आता है इनसे। हमारे बॉडी में जो मसल्स होते हैं ना, वो मसल्स फाइबर के बने होते हैं और मसल्स फाइबर को दो कैटेगरी में बांटा गया है, slow twitch fibre, slow twitch fibre जिसे टाइप वन फाइबर भी कहते हैं, और फास्ट ट्विच फाइबर जिसे टाइप टू फाइबर भी कहते हैं। और इन्हीं दोनों फाइबर से मिलकर हमारी मसल्स बनी होती हैं। अगर आप अपने हमारे मसल्स को देखोगे, ऐसे ऐसे बहुत सारे फाइबर, ऐसे छोटे छोटे फाइबर से मिलकर हमारी मसल्स बनी होती है। तो जो हमारे फाइबर हैं वो दो वैरायटी के होते हैं। तो ये हम पढ़ क्या रहे हैं पहले ये समझो। हमारे फिजिकल फिटनेस के कंपोनेंट क्या थे? स्पीड, एंड्योरेंस, है ना, यही सब थे ना, स्ट्रेंथ, यही था ना, स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस, स्पीड, फ्लेक्सिबिलिटी। तो ये जो फिजिकल फिटनेस के कंपोनेंट है इनको डिसाइड करने वाला, डिटरमाइन करने वाले फिजियोलॉजिकल फैक्टर जो हैं वो ये तीन हैं, ठीक है, skeletal muscle factor, energy production factor और कार्डियो रेस्पिरेटरी फैक्टर। अब इसमें से जो स्केलेटल मसल फैक्टर है, तो स्केलेटल मसल फैक्टर कैसे डिटरमाइन करते हैं हमारा फिजिकल फिटनेस? तो हमारे स्केलेटल मसल में हमको ये पढ़ना है कि दो टाइप के मसल फाइबर होते हैं, फास्ट ट्विच और स्लो ट्विच। अब दोनों में डिफरेंस पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Mostly muscles contain a mix of both fast and slow twitch fibers and proportion of these fiber is dependent on genetics, hormones and habit of exercise. तो हमारे बॉडी में मसल्स में दोनों फाइबर होते हैं, लेकिन कितने परसेंटेज स्लो ट्विच फाइबर होंगे, कितने परसेंटेज फास्ट ट्विच फाइबर होंगे, ये हमारे जेनेटिक्स पे डिपेंड करते हैं, हमारे हार्मोन्स पे और हम कैसा एक्सरसाइज कर रहे हैं उस पर डिपेंड करते हैं, ठीक है। चलो अब ये थोड़ा देख लो दोनों का डिफरेंस, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो स्लो ट्विच फाइबर हैं, स्लो ट्विच फाइबर मतलब टाइप वन फाइबर, ठीक है, इनमें जो ऑक्सीडेटिव एंजाइम्स होते हैं ना, ये बहुत ज्यादा होते हैं, contain large number of oxidative enzymes, have more capillaries, capillary ज्यादा होता है, higher concentration of myoglobin and mitochondrial enzyme होते हैं, जो कि फास्ट ट्विच फाइबर के कंपैरिजन में ज्यादा एरोबिक एक्टिविटी परफॉर्म कर सकते हैं।
ठीक है, और ये ज्यादा से ज्यादा रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है अगेंस्ट फटीग। और क्योंकि due to higher concentration of capillaries the colour of fibres becomes red and has greater supply of blood. Such type of fibers contract at low rate and keep contracting on longer duration without fatigue, thus protecting large amount of energy slowly. Slow twitch fibers help in long distance running, swimming, cycling. मतलब समझ में आया? अब देखो क्या क्या याद रखना है, यही डिफरेंस पूछा जाएगा। पहली बात, स्लो ट्विच फाइबर को टाइप वन फाइबर भी कहते हैं, ठीक है सर। इनका कलर रेड होता है, क्यों? क्योंकि इनमें माइटोकॉन्ड्रिया और मायोग्लोबिन दोनों ज्यादा होता है, और ये लो रेट से कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, यानी धीरे धीरे कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, लेकिन लंबे ड्यूरेशन तक कॉन्ट्रैक्ट कर सकती हैं। मतलब कोई कहे कि मैं धीरे धीरे गाड़ी चला सकता हूं लेकिन बहुत ज्यादा समय तक चला सकता हूं, बस वैसा ही है कि कॉन्ट्रैक्शन का रेट इनका स्लो होता है लेकिन उसका ड्यूरेशन, कॉन्ट्रैक्शन का ड्यूरेशन ज्यादा होता है, ठीक है। और ऐसी फाइबर्स हमको मदद करते हैं जब हम साइकिलिंग, स्विमिंग, रनिंग करते हैं तब, जहां लॉन्गर ड्यूरेशन चाहिए, ठीक है। और हमको फटीग से ज्यादा रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। इनमें ज्यादा ब्लड सप्लाई, ब्लड कैपिलरीज का फ्लो होता है तो ब्लड सप्लाई भी ज्यादा होती है, ठीक है। हैव मोर कैपिलरीज और मोर कैपिलरीज की वजह से सप्लाई ऑफ ब्लड भी ज्यादा होता है। लेकिन जो आपके टाइप टू यानी कि जो फास्ट ट्विच फाइबर हैं, टाइप टू फाइबर यानी फास्ट ट्विच फाइबर हैं, उनमें ये जो ऑक्सीडेटिव एंजाइम्स है वो कम होते हैं, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया कम होता है, इनकी एरोबिक कैपेसिटी, कैपेसिटी लिमिटेड होती है और इनमें फटीग के अगेंस्ट रेजिस्टेंस लो होता है। Fast twitch fibers do not require blood supply to produce energy, so their colour is lighter. इनको ब्लड नहीं चाहिए तो इनका कलर इसीलिए लाइटर होता है as compare to slow twitch fibre. और इनका कॉन्ट्रैक्शन रेट फास्ट होता है लेकिन ये लंबे समय तक अ, मतलब कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाते, यानी इसका अपोजिट। और ये दोनों डिफरेंस आपको याद होना चाहिए, CUET एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। स्लो ट्विच फाइबर और फास्ट ट्विच फाइबर दोनों के कैरेक्टर याद होने चाहिए, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन आ सकता है which of the following is not the character of slow twitch fibre, fast twitch fibre. तो फास्ट ट्विच फाइबर में क्या पढ़ा था हमने? रेड कलर के नहीं होते, लाइटर कलर के होते हैं। क्यों? ब्लड सप्लाई कम होती है, ब्लड की जरूरत नहीं पड़ती एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए। माइटोकॉन्ड्रिया कम होता है, ब्लड सप्लाई कम होती है, फटीग के अगेंस्ट रेजिस्टेंस लो होता है, है ना। अगर आप थक रहे हो तो जल्दी थकोगे या देर तक थको, देर तक आ, मतलब जल्दी थक जाओ या बहुत लंबे समय तक थकान ना हो, दो कंडीशन हो सकती है। तो अगर ऐसे फाइबर्स होंगे तो आप जल्दी थक जाओगे, थकान को रेजिस्ट रोक नहीं पाओगे, थकान आया बैठ गए। तो इनसे जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है वो थोड़े समय के लिए होती है, इसीलिए आप थ-, जल्दी थक जाओगे। तो रेजिस्टेंस अगेंस्ट फटीग लो होता है और इनका कॉन्ट्रैक्शन रेट तो ज्यादा होता है लेकिन लॉन्गर ड्यूरेशन नहीं। जबकि स्लो ट्विच फाइबर का क्या था, कॉन्ट्रैक्शन रेट स्लो था लेकिन लंबे ड्यूरेशन तक था। तो ये इन दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। फिर अगर बात करें तो ये तो स्केलेटल मसल फैक्टर में आ गया। अब अगला जो फिजियोलॉजिकल फैक्टर है वो एनर्जी प्रोडक्शन फैक्टर है। तो एनर्जी प्रोडक्शन फैक्टर में आपको यह ध्यान रखना है कि three energy system works in our body. एक तो एटीपी सीपी सिस्टम, एनारोबिक और एरोबिक। तो एनर्जी जो प्रोडक्शन फैक्टर है, ये जो फैक्टर है एनर्जी प्रोडक्शन फैक्टर, इसमें आपको ध्यान रखना है कि हमारे बॉडी में एनर्जी जो प्रोड्यूस हो रही है वो तीन जगह से हो रही है। एक एटीपी सीपी सिस्टम काम कर रहा है, एक एनारोबिक सिस्टम है और एक एरोबिक सिस्टम है। तो अगर हम किसी एक्टिविटी को कर रहे हैं जो 10 सेकंड से कम है तो हमें एनर्जी कौन देगा, एटीपी सीपी सिस्टम। अगर हम कोई ऐसी एक्टिविटी कर रहे हैं जिसके लिए हमको समय कितना चाहिए, लेस देन 2 मिनट्स, तो फिर एनारोबिक सिस्टम से एनर्जी मिलेगी। जैसे कि 200 मीटर जोड़ना है, 400 मीटर दौड़ना है, तो 200 मीटर आप 2 मिनट से कम में दौड़ लोगे अगर आप अच्छे एथलीट हो, तो फिर एनर्जी कौन देगा, एनारोबिक सिस्टम। और अगर लंबे ड्यूरेशन तक अगर आपको वर्क करना है तो एनर्जी कौन देगा, एरोबिक सिस्टम। तो ये ध्यान रखना है, 10 सेकंड से कम तक के लिए अगर आप कोई वर्क कर रहे हो तो उसके लिए एनर्जी कहां से आएगी, एटीपी सीपी सिस्टम से। 2 मिनट से कम तक वर्क कर रहे हो तो एनर्जी कहां से आएगी, एनारोबिक से। और 2 मिनट से ज्यादा यानी लंबे ड्यूरेशन तक हॉकी खेलना है, क्रिकेट खेलना है, साइकिलिंग करना है, स्विमिंग करना है, है ना, तो मैराथन दौड़ना है, तो आपको एनर्जी कहां से मिलेगी, एरोबिक सिस्टम से। ये एनर्जी प्रोडक्शन फैक्टर हो गया। और तीसरा फैक्टर फिजियोलॉजिकल में क्या पढ़ा था, कार्डियो रेस्पिरेटरी। कार्डियो रेस्पिरेटरी में मतलब कि आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम और आपका हार्ट यानी वस्कुलर सिस्टम, ये दोनों मिलके काम करता है और ऑक्सीजन को सेल्स तक पहुंचाता है, ठीक है। चलिए अब आता है स्पोर्ट्स इंजरीज, ठीक है। स्पोर्ट्स इंजरीज में दो टाइप की इंजरी होती है, soft tissue injury, hard tissue injury. Soft tissue injury का मतलब, सॉफ्ट टिश्यू इंजरी में हमारे लिगामेंट या टेंडन में चोट लग जाए तो वो सॉफ्ट टिश्यू इंजरी है। और हार्ड टिश्यू इंजरी में हमारा बोन डिसलोकेट हो जाए या फ्रैक्चर हो जाए वो हार्ड टिश्यू इंजरी है, ठीक है। अब सॉफ्ट टिश्यू इंजरी में आपके इतने सारे एग्जाम्पल आते हैं, तो इसका मतलब सॉफ्ट टिश्यू इंजरी भी कई टाइप का होता है। कौन कौन से टाइप का होता है, abrasion, contusion, laceration, strain, sprain, incision, ये सब आपके सॉफ्ट टिश्यू इंजरी है।
तो एब्रेजन में क्या होता है, छिल गया, जैसे साइकिल चला रहे थे गिर गए, छिल गया, ये एब्रेजन है, है ना, clear. Rubbing away of upper superficial layer of epidermis, तो हमारी ऊपर एपिडर्मिस लेयर छिल जाए तो ये एब्रेजन है। कॉन्ट्यूजन में क्या होता है कि चोट लगने के कारण, जैसे मान लो हाथ हाथ दरवाजे के अंदर दब गया, तो जैसे ही दबेगा तो हमारा जो ब्लड है वो बाहर निकल के इकट्ठा हो जाएगा। तो collection of blood outside of a vessel. Blood कहाँ बहता है? ब्लड तो ब्लड वेसल्स में बहता है, लेकिन हाथ वाथ दब गया तो ये ब्लड वेसल से बाहर निकलकर अगल बगल इकट्ठा हो गया, तो ऐसे काला पड़ जाता है, नीला पड़ जाता है, इसको कहते हैं कंट्यूजन। ठीक है, एक टाइप का ये हिमेटोमा की तरह, यानी ब्लड इकट्ठा हो गया, तो ये ब्लड इकट्ठा होने के कारण ही नीला पड़ जाता है। ठीक है, फिर आता है लेसरेशन। लेसरेशन का मतलब कि irregular tear like wounds caused by some blunt trauma. Blunt object, blunt object मतलब, ब्लंट मतलब कि कोई चीज शार्प नहीं है, है ना, कोई चीज शार्प नहीं है, लेकिन जैसे मान लो कि bat, cricket bat, cricket bat कोई चाकू की तरह शार्प तो है नहीं, लेकिन फिर भी मैंने क्रिकेट बैट चलाया, किसी के आंख पे लग गई, और जो टीयर है वो इर्रेगुलर है, कटा है, कुछ ही पैटर्न में नहीं है, ऐसा आड़ा तिरछा कट गया है, ऐसे चोट को हम लेसरेशन कहते हैं। ये भी सॉफ्ट टिश्यू इंजरी है। स्ट्रेन, अगर हमारा टेंडन, टेंडन क्या करता है? टेंडन बोन को मसल से जोड़ता है। Strain is an injury to either a muscle or a tendon generally caused by over use, force और स्ट्रेचिंग। ओवर मसल्स का ज्यादा यूज करने से या मसल्स की ज्यादा स्ट्रेचिंग करने से हमारे टेंडन में अगर चोट लग जाए या टेंडन टूट जाए, खराब हो जाए, तो उसे स्ट्रेन कहते हैं। टेंडन वो टिश्यू है जो बोन को मसल से जोड़ता है। देखो ये क्या है, बोन, ये क्या है, मसल, इनको जोड़ने वाला ये क्या है, ये टेंडन। ठीक है, क्लियर। तो टेंडन खराब हो जाए, टेंडन फट जाए, रप्चर कर जाए, तो वो स्ट्रेन है। क्लियर। और इसके लिए कौन सी थेरेपी है? Rice therapy. राइस थेरेपी मतलब रेस्ट दो, आइस की ट्रीटमेंट दो, कंप्रेशन दो और एलिवेशन दो। अगर आपके टेंडन में आपको स्ट्रेन हो गया ना, मान लीजिए आपके टेंडन में चोट लग गई, तो आपको सबसे पहले रेस्ट करने का एडवाइस दिया जाएगा, फिर चोट पर बर्फ की सिकाई की जाएगी, फिर उसको दबा के रखा जाएगा कंप्रेशन, और पैरों में सूजन ना आए इसीलिए पैरों को थोड़ा बॉडी के लेवल से उठाया जाएगा, एलिवेशन। तो राइस थेरेपी स्ट्रेन में काम आती है। फिर अगला है स्प्रेन। स्प्रेन अगर हमारे लिगामेंट में चोट लग जाए, लिगामेंट क्या करता है, हड्डियों को हड्डियों से जोड़ता है। ठीक है, जैसे मान लो कि ये हड्डी है और ये हड्डी है, इनको जोड़ने वाला जो पार्ट होगा वो लिगामेंट। तो लिगामेंट में हमारी चोट लग जाए तो ये आता है स्प्रेन।
तो स्ट्रेन और स्प्रेन में कंफ्यूजन होगा, इसीलिए याद रखना स्ट्रेन में क्या आता है, टी, और यहां भी टेंडन में टी, तो टी आया समझ जाओ टेंडन, और बचा हुआ स्प्रेन में लिगामेंट, लिगामेंट रप्चर कर जाए तो ये आपका स्प्रेन होता है। और इसमें भी राइस थेरेपी देते हैं ट्रीटमेंट के लिए। राइस थेरेपी का फुल नेम पूछ सकता है, रेस्ट आइस कंप्रेशन एलिवेशन पूछ सकता है रेस्ट का, राइस का थेरेपी का, ठीक है। तो राइस थेरेपी कब देना है, स्ट्रेन या स्प्रेन में। अब आते हैं hard tissue injury. Hard tissue tissue injury में जो हार्ड टिश्यू क्या है, बोन। हार्ड टिश्यू क्या है, बोन। तो बोन में या तो डिसलोकेशन हो सकता है या फ्रैक्चर हो सकता है, और दोनों हार्ड टिश्यू इंजरी का ही पार्ट है। अब जो डिसलोकेशन है वो कई टाइप का होता है, सॉरी फ्रैक्चर जो होता है वो कई टाइप का होता है। एक होता है स्ट्रेस फ्रैक्चर। स्ट्रेस फ्रैक्चर मतलब कि हम अपने मसल्स का, हड्डियों का बहुत ज्यादा यूज कर रहे हैं। जैसे कोई मान लो मजदूर है, उसको बोझा ढोना है डेली, ढोते ढोते उसके हड्डियों पर इतना जोर पड़ा कि हड्डियां टूट गई, फ्रैक्चर हो गई, तो ये होता है स्ट्रेस फ्रैक्चर, ठीक है। फिर अगर a fracture in which a young soft bone in which the bone bends, अब जो छोटे बच्चों में अक्सर ऐसा होता है कि हड्डियां बेंड होने के कारण, बोन बेंड होने के कारण क्या होगी, फ्रैक्चर हो गई, तो उसे ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर कहते हैं। तो ये देखने पे क्या लग रहा है, हड्डियां सीधी होनी चाहिए थी, लेकिन ये तो टेढ़ी हो गई, बेंड हो गई। जैसे मान लो किसी ने यहां धक्का लगाया, हाथ ऐसे मुड़ा, यहां से, यहां से, यहां से नहीं, यहां से, ठीक है, तो वो कहलाता है आपका क्या, ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर। ये डायग्राम देखकर पूछेगा। अब अगला आता है कम्यूनेटेड। कम्यूनेटेड में आपको ध्यान रखना है कि जो बोन टूटता है वो कई सारे पीसेस में, मल्टीपल पीसेस में टूट जाता है, नंबर ऑफ पीसेस। तो जब कोई बोन, हड्डी कई सारे टुकड़ों में टूट जाए तो उस फ्रैक्चर को कम्यूनेटेड कहते हैं। ट्रांसवर्स में हड्डियों के परपेंडिकुलर अगर हड्डी टूटे, transverse fracture is when there is a straight break right across the bone, हड्डी, और अगर हड्डी ऐसे टूट जाए, ऐसे ऐसे ऐसे, यहां से टूट गई, यहां से टूट गई, यहां से टूट गई, ठीक है, तो अक्रॉस द बोन अगर फ्रैक्चर हो स्ट्रेट तो उसे ट्रांसवर्स फ्रैक्चर कहते हैं। और ऑब्लिक फ्रैक्चर, ऑब्लिक फ्रैक्चर का मतलब है कि हड्डियां डायगोनली टूटे, देखो यहां स्ट्रेट नहीं टूटा, अगर ऐसे टूटे तो ट्रांसवर्स है, लेकिन अगर हड्डी ऐसे टूटे तो वो क्या हो जाएगा, वो आपका ऑब्लिक, ऑब्लिक मतलब टेढ़ा, डायगोनली, ठीक है। जैसे हड्डी यहां दो टुकड़ों में हो गई, तो ये डायगोनली टूटी ना, तो इसीलिए इसे ऑब्लिक फ्रैक्चर कहेंगे। और फिर आता है इंपैक्टेड फ्रैक्चर। इंपैक्टेड फ्रैक्चर का मतलब कि जैसे मान लो गाड़ी चला रहे थे तो आगे से भी गाड़ी आई, पीछे से भी गाड़ी आई और आगे पीछे से आपको ठोक दिया। आप गाड़ी चला रहे थे, अब आपकी बॉडी एकदम सिकुड़ गई और आपकी हड्डियां एक दूसरे में टकराकर टूट गई। तो this type of fracture occur when the broken ends of the bones are jammed together. हड्डियां टूटने के बाद एक दूसरे में धंस जाएं, ऐसे फ्रैक्चर को इंपैक्टेड फ्रैक्चर कहते हैं। तो ये सब डायग्राम देखकर पूछ सकता है, ठीक है, या डेफिनेशन देखकर पूछ सकता है। बात समझ में आ गई, क्लियर है ना? तो एक छोटा सा प्रयास था जिसमें मैंने आपको CUET के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का रिवीजन कराया, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे आई होप अब आपको समझ में आ गए होंगे। और इस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को अगर आपने कवर कर लिया तो आपका श्योर शॉट नंबर आना है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और ये CUET सीरीज का जो निचोड़ सीरीज है यह आपको CUET एग्जाम में जरूर टॉपर बनाएगा, इसकी गारंटी CUET Adda247 आपको दे रहा है। Thank you so much session से जुड़ने के लिए। जय हिंद, जय भारत।